हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Unacademy, let's crack UPSC CSE Hindi. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस m laxmikanth भारत के संविधान और राज व्यवस्था की इस सीरीज में, जिसमें आज हमारा बासठवां सेशन है और हम बात करने वाले हैं भारत में पंचायती राज की। ठीक है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है भारत के संविधान का भाग नौ, और इसी के साथ हम बात करेंगे तिहत्तरवां संविधान संशोधन। आज के सेशन में हम लोग देखेंगे पंचायती राज को लेकर भारत में क्या-क्या प्रयास हुए आज़ादी के बाद से लेकर तिहत्तरवें संविधान संशोधन तक। आपने देखा होगा कि बहुत सारी समितियों का गठन हुआ है ना। कभी आपने बलवंत राय मेहता समिति का नाम सुना होगा, अशोक मेहता समिति का नाम सुना होगा, जीवी के राव समिति का नाम, थुंगन समिति का नाम, गाडगिल समिति का नाम, एक के बाद एक बहुत सारी समितियां बनी और कोशिश की गई भारत में पंचायती राज को स्थापित करने की, पंचायती राज संस्थाओं को उनके अधिकार दिलाने की, विकेंद्रीकरण की बहुत सारे प्रयास हुए, कोशिश हुई और आखिर में जाके तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो पास हुआ चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर से भारत में पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को लागू हो गया और इसीलिए चौबीस अप्रैल को हर साल पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि पंचायती राज आखिर है क्या, आखिर इसको कैसे समझें, इसकी जरूरत क्या है। सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि पंचायती राज का महत्व क्या है, ये होता क्या है, क्या हम इसके बिना नहीं रह सकते या इसके होने से क्या फर्क पड़ जाता है। ये अगर आप समझ गए तो पंचायती राज का महत्व समझ जाएंगे और पंचायती राज का महत्व आपको समझ में आ गया तो ये प्रावधानों को समझना बड़ी बात नहीं है। अगर मैंने कई बार बच्चों को देखा है कि आमतौर पर वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रावधानों को रट लेते हैं, लेकिन उन्हें ये पता नहीं कि एग्जैक्टली पंचायती राज क्या होता है, पंचायती राज की जरूरत क्या है, स्थानीय स्वशासन क्या होता है और पंचायती राज के मायने क्या है, भारत में इनकी सफलता क्यों जरूरी है, इनको अधिकार देना क्यों जरूरी है, इनके अच्छे से काम करने में कौन-कौन सी बाधाएं हैं। ये सब कुछ अगर आप समझ जाएंगे तो फिर आपको पूरा ये पूरा चैप्टर क्लियर हो जाएगा। तो आज के सेशन में हम लोग पंचायती राज को शुरू करेंगे। उससे पहले हमारा एक थोड़ा सा दो तीन मिनट का एक चैप्टर पुराना वाला जो मैं आपको बता दूं, भारत में कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। आपको पता है संविधान के भाग इक्कीस में कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान किए गए अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में। बस मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से राज्य हैं, किन-किन अनुच्छेदों में किन-किन राज्यों के लिए विशेष प्रावधान किए गए। उसके बाद हम पंचायती राज को शुरू करने वाले हैं, ठीक है।
चलिए तो स्टार्ट करें आज का सेशन। सबसे पहले अनअकैडमी आपको पता है कि इंडिया का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग platform है और आप में से कोई भी अगर घर बैठे यूपीएससी की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहे तो अनअकैडमी के platform से जुड़ के कर सकता है। इस समय आपको अगर लगता है कि अनअकैडमी ही क्यों चूज करें, अनअकैडमी में क्या खास है, तो अनअकैडमी के पास है वाइडेस्ट चॉइस ऑफ एडुकेटर्स, सबसे ज्यादा एडुकेटर्स और एक से बढ़ के एक क्वालिटी और एक्सपर्ट्स जो है आपको अनअकैडमी पर मिलेंगे। कोर्सेज आपको फ्लेक्सिबिलिटी है चेंज करने की, आपको डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेंगे, प्रिंटेड नोट्स मिलेंगे और आप अनलिमिटेड टाइम जो है एक सेशन को देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। अभी एक सबसे बढ़िया ऑफर आपके पास में है और ये है कि अगर आप एक साल या इससे ज्यादा का कोई Subscription प्लस का लेते हैं तो छह महीने का आपको Subscription फ्री दिया जा रहा है। मतलब एक साल के पैसों में आप डेढ़ साल का Subscription ले सकते हैं। अगर 12 महीने के पैसों में 18 महीने का Subscription लेना है तो ये ऑफर बहुत बढ़िया है, आप लोगों के लिए ही है, इसका यूज कर सकते हैं। मेरा रेफरल कोड सी के लाइव, सी के एल आई वी ई, इस रेफरल कोड को अप्लाई करें और जल्दी से 15 तारीख, कल आखिरी है, 15 जून को ये ऑफर लास्ट है। आप 15 तारीख मतलब आज और कल दो दिन है आपके पास, आप सी के लाइव रेफरल कोड अप्लाई करके एक साल से या उससे ज्यादा का Subscription लेंगे तो छह महीने का अनअकैडमी आपको फ्री में दे रहा है, मतलब एक्स्ट्रा दे रहा है बिना किसी फीस के, कॉम्प्लीमेंट्री। ठीक है, बस इस रेफरल कोड को अप्लाई करिएगा क्योंकि इससे आपको 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा, छह महीना एक्स्ट्रा भी मिलेगा और 10% का डिस्काउंट भी मिलेगा। फिर आप देखिए जो अनअकैडमी का कॉम्बैट है, इस साल यूपीएससी में कई सारे रैंकर्स वो अनअकैडमी के कॉम्बैट में भाग ले चुके थे और उनकी रैंक बहुत अच्छी रही है। जैसे आप देखो एयर 29 भविष्य जो है इनकी कॉम्बैट में छठी रैंक थी ऑल इंडिया। एयर 51 अक्षय की कॉम्बैट में 9th रैंक रही है, पंकज यादव की 29। मतलब ये कंपटीशन में आपको भाग लेने से जो बहुत बढ़िया फायदा होगा वो ये कि आप ऑल इंडिया लेवल पर फाइट करते हैं और टॉपर के साथ सीधा आपका कंपटीशन होता है, तो कॉम्बैट में भाग जरूर लीजिए क्योंकि ये आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा। कई सारे क्वेश्चन तो कॉम्बैट के आसपास आप देखेंगे वो यूपीएससी प्रीलिम्स में आपको मिल जाएंगे। आइकॉनिक Subscription उन बच्चों के लिए जिन्हें एक पर्सनल कोच चाहिए डेली आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस के साथ, तो वो आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं। अब आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, ठीक है, एक साल, डेढ़ साल, दो साल और तीन साल तक का नॉर्मल Plus Combo या आइकॉनिक Subscription आप लेना चाहें तो दोनों ले सकते हैं। बस रेफरल कोड सी के लाइव ये अप्लाई करना है, 10% डिस्काउंट मिलेगा, चाहे जो Subscription आप अनअकैडमी पर लें। यूपीएससी के अलावा भी कोई लेंगे पीसीएस वगैरह का तो उसमें भी आप ये कोड अप्लाई कर सकते हैं। चलिए, और लोन फैसिलिटी आपको पता ही है कि अगर आपके पास एक साथ पे करने का पावर नहीं है तो आप लोन के लिए अप्लाई करके इस रेफरल कोड को बता दीजिएगा, आपको लोन भी मिल जाएगा। सारा पैसा 12 ईएमआई में किश्तों में भी आप पे कर सकते हैं।
तो हम अध्याय 36 तक कर चुके हैं। आपको ध्यान होगा कि पिछले पिछले सेशन में हम लोगों ने अध्याय 36 कर लिया था ना, सबऑर्डिनेट कोर्ट। तो अधीनस्थ न्याय वाले जो चैप्टर में मैंने आपको जिला न्यायालय बताया, जिला न्यायालय की निचली अदालतों के बारे में बताया, उसमें मैंने आपको लोक अदालत के बारे में बताया, मैंने आपको कुटुंब न्यायालय, परिवार न्यायालय के बारे में बताया। अगर आप में से किसी का पुराना सेशन छूट गया हो, जाके रिकॉर्डेड देख ले, और कुटुंब न्यायालय, परिवार न्यायालय, लोक न्यायालय क्या होता है, अदालत क्या होती है, इनकी शक्तियां क्या होती है, वो सब आपको उसमें मिल जाएगा। अगला अध्याय है अध्याय सैंतीस, कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान जो भारत के संविधान में किए गए, भाग 21 है संविधान का। बस दो मिनट आपके लूंगा और उसके बाद हम पंचायती राज को शुरू करेंगे। तो संविधान का भाग 21 जो है, अनुच्छेद 371 से लेकर 371 झ मतलब जे तक कुछ राज्यों के 12 राज्यों के बारे में विशेष प्रावधान किए गए हैं। कई बार क्या होता है कि यहाँ से बहुत डीप में क्वेश्चन नहीं आता, बस ये पूछ लिया जाता है कि कौन से अनुच्छेद में किस राज्य के लिए प्रावधान है। 371 ए में कौन है, बी में कौन है, सी में कौन है, डी में कौन से राज्य है। तो आपको कम से कम ये पता होना चाहिए कि किस अनुच्छेद में किस राज्य के बारे में प्रावधान है। जैसे महाराष्ट्र, नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, कर्नाटक और गोवा, इन राज्यों के बारे में जो है ना विशेष प्रावधान किए गए हैं हमारे संविधान के भाग 21 अनुच्छेद 371 में। अब क्यों किए गए हैं विशेष प्रावधान किए गए हैं? तो वो इसलिए क्योंकि इनकी विशेष परिस्थितियां थी। इसका उद्देश्य ये है कि इन राज्यों के जो पिछड़े इलाके हैं, इन राज्यों के पिछड़े इलाकों में रहने वाले लोगों की आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके। दरअसल मेन मकसद ये है कि इन राज्यों में जितने भी ऐसे इलाके हैं जहां पर बहुत पिछड़े लोग रहते हैं, जो समाज की मुख्य धारा से अभी बहुत दूर हैं, उनमें भी विकास पहुंचाना, उनका भी विकास करना, उनको समाज की मुख्य धारा में लाना, ये इसका मुख्य मकसद है। इन राज्यों के जनजातीय लोगों के आर्थिक और सांस्कृतिक हितों की रक्षा करना, या इन राज्यों के कुछ अशांत इलाकों में कानून व्यवस्था की स्थापना करना, या इन राज्यों के स्थानीय लोगों के हितों की रक्षा करना, ये सब हमारे संविधान के भाग 21 में इन राज्यों के लिए विशेष प्रावधान करने के पीछे उद्देश्य है। बस आपको उद्देश्य पता होना चाहिए कि उद्देश्य क्या है। तो ये हो गया उद्देश्य। अब कौन-कौन से राज्य ये देख लो, बस एक नजर आप लोग थोड़ा सा देख लो कि कौन से अनुच्छेद में कौन सा राज्य है। और अगर आपके दिमाग में क्वेश्चन हो क्या ये सारे सर सीक्वेंस में याद रखने पड़ेंगे, तो इसका आंसर है यस, आपको ये सीक्वेंस में याद रखना पड़ेगा। ठीक है, एक से लेके आगे के बारह राज्यों तक कौन सा किस अनुच्छेद में, जैसे अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर महाराष्ट्र और गुजरात राज्य के लिए विशेष प्रावधान करता है, तीन सौ इकहत्तर ए नागालैंड के लिए विशेष प्रावधान करता है, तीन सौ इकहत्तर बी में आपको असम राज्य मिलेगा, इकहत्तर सी में आपको मणिपुर राज्य मिलेगा, डी में आपको आंध्र प्रदेश और तेलंगाना मिलेगा, ई में आपको आंध्र प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना मिलेगी, एफ में आपको सिक्किम राज्य के लिए विशेष प्रावधान मिलेंगे। तो ये एफ तक हो गया। इसके बाद जी में आपको मिजोरम राज्य के लिए विशेष प्रावधान, तीन सौ इकहत्तर एच में अरुणाचल प्रदेश के लिए विशेष प्रावधान, आई तीन सौ इकहत्तर आई में गोवा के लिए और तीन सौ इकहत्तर जे में कर्नाटक राज्य के लिए विशेष प्रावधान। बस इससे ज्यादा डिटेल में मैं आपको यहाँ नहीं पढ़ा सकता क्योंकि हर राज्य के लिए विशेष प्रावधान है और बहुत लंबा चौड़ा काम हो जाएगा। आप खुद भी पढ़ के समझ सकते हो और ये कोई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं। बस आपको आर्टिकल याद रखना है कि किस अनुच्छेद में, क्योंकि आपको पता होगा कि इसी भाग में अनुच्छेद तीन सौ सत्तर भी आता है। तीन सौ सत्तर, तीन सौ इकहत्तर इसी में है, तो तीन सौ सत्तर में जम्मू कश्मीर का मामला है, ठीक है, और तीन सौ इकहत्तर में इन राज्यों के लिए विशेष प्रावधान है। अब आते हैं हमारे आज के टॉपिक के ऊपर और वो है पंचायती राज, अध्याय अड़तीस। ठीक है, अध्याय अड़तीस पंचायती राज के बारे में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, पर उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देते हैं कि पंचायती राज की जरूरत क्या है। समझो इसको बहुत आराम से आप समझ जाओगे। मान लो कि आप किसी गांव में रहते हो और आपके गांव से जो शहर है, जो जिला है, सिटी है, वो लगभग दो सौ किलोमीटर दूर है, दो सौ ढाई सौ किलोमीटर दूर है। अब मान लीजिए कि आपके गांव में कोई अस्पताल नहीं, छोटा सा भी अस्पताल नहीं है। अगर आपके गांव में किसी को सर्दी जुकाम भी होता है, खांसी भी हो जाए या हल्का सा बुखार आ जाए, वायरल हो जाए, तो उस व्यक्ति को दो सौ ढाई सौ किलोमीटर दूर जाना पड़ता है और जिले के, सिटी के, शहर के अस्पताल में दिखाना पड़ता है। तो मुझे एक बात बताइए, क्या आपको ये सही लगेगा कि छोटी-छोटी बीमारी के लिए भी, सर्दी जुकाम जैसी चीजों के लिए भी दो सौ ढाई सौ किलोमीटर दूर जाएं और जिले के अस्पताल में दिखाएं? पहली बात तो आपको समस्या होगी इतनी दूर जाने में। दूसरी दिक्कत यह है कि उस शहर के अस्पताल के बारे में सोचो कि जहां लोग सिर्फ सर्दी के लिए आ जाएंगे, जुकाम के लिए आ जाएंगे, तो आसपास के जिले के जितने गांव हैं और उन गांव के जितने लोग हैं वो सारे लोग शहर में आएंगे, तो कितनी भीड़ पड़ेगी उस अस्पताल में, लोगों का नंबर ही नहीं आएगा और डॉक्टर कितने रखने पड़ जाएंगे। समझ में आ रहा है आपको? तो अगर मान लीजिए छोटी-छोटी बीमारियों के लिए शहर जाना पड़े तो आपके दिमाग में एक बात आएगी, क्यों नहीं सरकार एक हमारे गांव में छोटा सा अस्पताल बना देती जहां पर एक डॉक्टर होगा जो लोगों की छोटी-मोटी बीमारी, वायरल, सर्दी, जुकाम, खांसी, इनका इलाज कर दे। अगर किसी को बड़ी बीमारी हो, कैंसर हो जाए, किसी को ट्यूमर जैसे हो जाए, या किसी को टीबी हो जाए, या किसी का ऑपरेशन करना पड़े और वो शहर जाए तो समझ में आता है। लेकिन छोटी-छोटी बीमारियों के लिए तो हम नहीं जाएंगे ना।
बस वही मामला आपको पंचायत में समझना है, इसका महत्व यही है। हमारे गांव में मोहल्ले में नल नहीं है, पानी नहीं आ रहा, आपके घर के सामने सड़क नहीं है, या आपके गांव में इलेक्ट्रिक पोल नहीं है, या आपके गांव में स्कूल नहीं बना हुआ है, तो क्या इसके लिए बार बार राज्य की राजधानी में जाओगे? इसके लिए किसके पास जाओगे? सांसद के पास जाओगे, विधायक के पास जाओगे, किसके पास जाओगे? सोचिए। तो ये इतनी छोटी छोटी चीजों के लिए तो हम बार बार देश, राज्य की, देश की राजधानी में नहीं जा सकते ना। आप सोचिए कि एक विधायक लाखों लोगों का प्रतिनिधित्व करता है, किस किस की बात सुनेगा, इतना समय कहाँ है? एक सांसद तो और ज्यादा लोगों का प्रतिनिधित्व करता है, तो वो एक एक गांव में जाके नहीं देख सकता, एक एक गांव में जाके चीजों को नहीं कर सकता। मेरी बात समझ रहे हैं आप कि नहीं आया? बस यही तो महत्व है पंचायती राज का। स्थानीय लोग स्थानीय स्तर पर जब अपनी समस्याओं को सुलझाने की कोशिश करते हैं, भाई गांव के ही लोग अपने में से कुछ लोगों को चुन लें और वो उस गांव के विकास का काम करें, इसी को बोलते हैं स्थानीय स्वशासन। इसके कई फायदे हैं। इसके कई फायदे कैसे हैं कि सबसे पहले तो आप देखिए कि वो जो व्यक्ति वहां पर गांव का चुना जाता है ना, उस व्यक्ति को गांव के हर एक मामले की बेहतर समझ होती है। वो अच्छे से जानता है कि कौन सा व्यक्ति कैसा है, गांव की सामाजिक स्थिति कैसी है, आर्थिक स्थिति कैसी है, कहाँ सड़क बनवाई जानी चाहिए, कहाँ स्कूल बनवाया जाना चाहिए, नहीं बनवाया जाना चाहिए। तो ये सब स्थानीय व्यक्ति को ज्यादा नॉलेज होता है। आपके राज्य की राजधानी में बैठा हुआ व्यक्ति या आपके देश की राजधानी में बैठा हुआ सांसद या मंत्री आपके गांव की परिस्थितियों को बेहतर तरीके से नहीं समझ सकता। हर गांव की अपनी रिक्वायरमेंट्स है, हर गांव की अपनी परिस्थितियां हैं, तो ऐसी स्थिति में वही व्यक्ति वहां बेहतर काम कर सकता है जो स्थानीय स्तर पर काम कर चुका हो, जिसको नॉलेज हो आसपास का। समझ गए आप? आप सोचिए कि अगर देश की राजधानी में और राज्य की राजधानी में बैठकर पूरे राज्य के लिए कानून बनाए जाएंगे तो क्या वो सब जगह सटीक रूप से लागू हो पाएंगे? हर गांव की अपनी तकलीफ, हर गांव, जैसे मान लीजिए कि एक डॉक्टर है और वो हर मरीज को एक ही दवा दे दे, तो क्या ये सही है? हर मरीज का अपनी अपना मर्ज, हर मरीज की अपनी बीमारी, तो बीमारी के हिसाब से इलाज होगा कि हर किसी को एक पैरासीटामोल खिला दीजिए कि ठीक है हर मरीज को एक ही गोली दे दो, अब जिस मरीज को दूसरी बीमारी होगी वो ठीक कैसे होगा? तो हर गांव की अपनी तकलीफें हैं, हर गांव की अपनी समस्याएं हैं, और उस सारे के सारे गांव के लिए एक रणनीति कामयाब तो नहीं हो सकती। आगे समझ में? यही है पंचायती राज, यही है स्थानीय स्वशासन, और वही आपको समझ में आ गया होगा इसका महत्व। भारत में पंचायती राज शब्द का मतलब क्या है? अगर भारत में पंचायती राज शब्द को समझें तो ग्रामीण स्वशासन, स्थानीय स्वशासन पद्धति, क्या कहिएगा इसको? इसको कहेंगे ग्रामीण स्थानीय स्वशासन पद्धति, जब गांव के लोग स्थानीय स्तर पर अपने खुद के लिए शासन चलाते हैं, अपने खुद के लिए विकास करते हैं, तो इसको बोलते हैं स्थानीय स्वशासन। इसे रूरल लोकल सेल्फ गवर्नमेंट कहा जाता है इंग्लिश में, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन को। और ये कोई पुरानी, ये कोई नई चीज तो नहीं है ना, आपको पता है, ये तो बहुत पुरानी चीजें हैं। प्राचीन काल से भारत में आपने देखा होगा पंचायतों का कॉन्सेप्ट कोई नया है। पंचायतों के द्वारा भारत में शुरुआत से ही काम हो रहा है। तो इन्हीं पंचायतों को हमने थोड़ा सा मजबूत बनाने के लिए जो काम किया है वही मैं आपको आज समझाने वाला हूं, ठीक है। तो हम समितियां पढ़ेंगे एक एक करके, कौन कौन सी समितियां। देखो कई बच्चों को ये समझ में नहीं आता कि किस समिति की सिफारिश क्या थी, बलवंत राय मेहता समिति की क्या सिफारिश थी, अशोक मेहता समिति की क्या सिफारिश थी, सबके बारे में बताऊंगा। थोड़ा सा पेशेंस रख के समझेंगे ना, सब समझ में आएगा और अच्छे से आएगा। मेरा दावा है कि इस सेशन को अटेंड करने के बाद पंचायती राज का कोई क्वेश्चन आपका गलत नहीं हो सकता, अगर आपने ईमानदारी से पूरा टॉपिक मेरे साथ पढ़ लिया एक बार। भारत के सभी राज्यों में जमीनी स्तर पर लोकतंत्र के निर्माण के लिए राज्य विधानसभाओं द्वारा स्थापित किया गया। अब आपको यह बता दूं, इसको राज्य विधानसभाओं ने क्यों स्थापित किया जानते हैं? कारण यह है क्योंकि स्थानीय स्वशासन भारत में संविधान की सातवीं अनुसूची की राज्य सूची में आता है। ये राज्य सूची का विषय है और इस पर केंद्र सरकार या संसद कानून नहीं बना सकती। इस पर कानून बनाने का अधिकार सिर्फ राज्यों को है, समझ गए? तो सभी राज्यों में लोकतंत्र को हम कहां ले जाना चाहते हैं? जमीनी स्तर पर, ग्रास रूट लेवल पर ले जाना चाहते हैं। और इसीलिए विधानसभाओं ने अपने अपने यहाँ पर कानून बनाए हैं और इसे ग्रामीण विकास का दायित्व सौंपा गया है। आपने देखा होगा, आप किसी भी राज्य में रहते हो, आप उत्तर प्रदेश में तो उत्तर प्रदेश का एक पंचायती राज अधिनियम होगा, आप मध्य प्रदेश में तो मध्य प्रदेश पंचायती राज अधिनियम होगा, राजस्थान में एक राजस्थान पंचायती राज अधिनियम है। हर राज्य के अपने अपने पंचायती राज कानून हैं और उनमें उन्होंने सारी चीजें, हम बात, बात करेंगे क्या क्या शामिल किए हैं। उन्नीस सौ बानवे में भारत में एक बहुत बड़ा संविधान संशोधन हुआ। मतलब जिन संविधान संशोधन ने इस देश की दिशा और दशा बदल दी, उसमें यह एक बहुत बड़ा नाम है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा भारत में पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया है। उसका क्या मतलब है अभी समझो आप। लेकिन उससे पहले बात करेंगे पंचायती राज का विकास, ठीक है। पंचायती राज का विकास मैं आपको बता देता हूं कि कैसे हुआ भारत में। तो आजादी के बाद सबसे पहले समिति जो आपको मिलेगी वो है बलवंत राय मेहता समिति।
बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब हुआ और इसकी सिफारिशें क्या थी, दोनों चीजें आप अच्छे समझ लें तो ये समिति आपको क्लियर है। बलवंत राय मेहता समिति का गठन जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ। दरअसल आपने देखा होगा कि भारत में महात्मा गांधी का इस स्वतंत्रता संघर्ष में बड़ा प्रभाव रहा है और हमारे संविधान में भी आपको गांधीवादी दर्शन दिखाई देगा। तो अगर आप गांधीवादी दर्शन को जानते हैं तो महात्मा गांधी का ये मानना था, असली भारत गांव में बसता है, अगर गांव का विकास नहीं हो पाया तो देश का विकास नहीं हो सकता। महात्मा गांधी का ये मानना था कि गांव को आत्मनिर्भर बनाना बहुत जरूरी है। यदि गांव आत्मनिर्भर नहीं बनेंगे, यदि गांव का विकास नहीं हो पाएगा, यदि विकेंद्रीकरण करके उनको अधिकार नहीं दिए जाएंगे तो देश का विकास खोखला है, अधूरा है। इसीलिए महात्मा गांधी के इन बातों को ध्यान में रखते हुए हमारे संविधान के भाग चार में एक अनुच्छेद जोड़ा गया, अनुच्छेद चालीस, और ये आपको डीपीएसपी राज्य के नीति निर्देशक तत्व में मिलेगा। और अनुच्छेद चालीस में क्या लिखा है जानते हैं? मैं आपको सीक्वेंस में बताऊंगा सारी चीजें एक एक करके। तो अनुच्छेद चालीस में ये लिखा है कि भाई राज्य भारत में पंचायती राज संस्थाओं की स्थापना करेगा, उनका विकास करेगा और उनको जरूरी अधिकार प्रदान करेगा जो उनको लगेंगे, आवश्यक होंगे काम करने के लिए। अब चूंकि एक बात आपको पता है कि भारत के संविधान के भाग चार की एक सबसे बड़ी खासियत है, आप इसे संविधान के भाग चार की खासियत भी बोल सकते हो और कमी भी बोल सकते हो। ये खासियत, ये कमी ये है कि भाग चार के किसी प्रावधान को न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते, मतलब भाग चार को न्यायालय के द्वारा लागू नहीं करवा सकते कि भाई मिलॉर्ड संविधान के अनुच्छेद चालीस में लिखा है कि पंचायतें होनी चाहिए, लेकिन पंचायतें तो भारत में है नहीं, तो राज्य से कहिए कि पंचायतों की स्थापना करे। अब चूंकि ऐसा कोई मजबूरी का सौदा नहीं है, बाध्यता नहीं है, तो हमारे यहाँ पर सरकारों ने भी आपको पता है कि जब तक ये इंसान की फितरत है, जब तक डंडा नहीं होता ना, जब तक मजबूरी नहीं आती, तब तक कोई बहुत सारे लोग कोई काम करते ही नहीं। तो सरकारों को चूंकि मजबूर नहीं थे इसको करने के लिए, तो इसलिए उन्होंने भी ध्यान नहीं दिया। तो पंचायती राज संस्थाओं का विकास करने की हमने कोशिश तो बहुत की, पर हो नहीं पाया क्योंकि राज्यों ने इसको गंभीरता से लिया ही नहीं। आ गया समझ में? तो इसीलिए क्योंकि अनुच्छेद 40 में जो लिखा था इसको हमें पूरा करना था, महात्मा गांधी के हिसाब से हमको चीजें करनी थी, तो हमने उन्नीस में भारत सरकार ने सामुदायिक विकास कार्यक्रम और राष्ट्रीय विस्तार सेवा द्वारा किए गए कामों की जांच के लिए और इनके बेहतर ढंग से काम करने के लिए उपाय बताने के लिए, सुझाव देने के लिए एक समिति का गठन किया। और इस समिति के अध्यक्ष मैंने आपसे कहा बलवंत राय मेहता साहब थे, इसीलिए नाम पड़ गया बलवंत राय मेहता समिति। बलवंत राय मेहता समिति के अध्यक्ष स्वयं बलवंत राय मेहता थे। इस समिति ने नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को अपनी रिपोर्ट सौंप दी, मात्र दस महीने में। जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में गठन हुआ, नवंबर में रिपोर्ट आ गई। रिपोर्ट में क्या आया, रिपोर्ट में इसने क्या कहा, मतलब आपको अगर कोई बीमारी हो और उस बीमारी को जानने के लिए आप लोग टेस्ट करवाते हैं ना, आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स टेस्ट लिख देते हैं, ब्लड टेस्ट कराओ, यूनिट यूरिन टेस्ट कराओ, फलाना टेस्ट कराओ, सोनोग्राफी कराओ, एक्सरे कराओ। तो जब वो रिपोर्ट आती है टेस्ट के बाद तो उससे एग्जैक्ट पता चल जाता है कि दिक्कत कहाँ है। हीमोग्लोबिन कम है तो हीमोग्लोबिन की गोलियां खाओ, या हीमोग्लोबिन को बाहर से लेने के लिए सप्लीमेंट्स लो, या आपके अंदर आयरन की कमी है तो आयरन की चीजें लो। इस रिपोर्ट से हमें पता चला कि भारत में पंचायती राज संस्थाओं को अच्छे से कैसे जो है मजबूत किया जा सकता है, क्या-क्या कर सकते हैं हम लोग। तो समिति ने क्या कहा, देखो समिति ने कहा कि भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण होना चाहिए। इनका ये मानना था कि लोकतांत्रिक रूप से जो अधिकार है वो निचले स्तर पर भी देना चाहिए। हर एक छोटी चीज ऊपर वाला तय करे ये बात तो सही नहीं है ना। जैसे आपने देखा होगा कि आप जब छोटे होते हैं तो आपके सारे डिसीजन मम्मी पापा लेते हैं। आप कहाँ अगर बाहर जाएंगे कि नहीं, मूवी देखने जाएंगे कि नहीं, किसी के साथ घूमने जाएंगे, सब आपके घर वाले तय करते हैं। लेकिन छोटे मोटे डिसीजन तो आप खुद लेते हैं ना। खेलने जाना है तो आप खेलने चले जाते हैं, किसी दोस्त से बात करनी है तो आप कर लेते हैं, कौन से कपड़े पहनना है तो आप पहन लेते हैं। आप हर एक चीज के लिए तो मम्मी पापा से पूछते नहीं है ना। तो जो डिसीजन, जो निर्णय निचले स्तर पर लिए जा सकते हैं उनको निचले स्तर पर लेने देने का अधिकार देना, क्या आप ले लीजिए, इसी को बोलते हैं विकेंद्रीकरण। ठीक है, आ गया समझ में? तो इसने क्या कहा, आपको बस एक बात याद रखनी है कि बलवंत राय मेहता समिति ने भारत में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना की सिफारिश की और इसी को पंचायती राज के रूप में जाना गया। अब सरकार ने बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों को मान भी लिया, लागू भी कर दिया। बट पहले हम ये समझे कि बलवंत राय मेहता साहब ने ऐसा कहा क्या था, क्या थी इनकी सिफारिश। मैं आपको मेन मेन सिफारिशें बताऊं बलवंत राय मेहता समिति की। सबसे पहली सिफारिश तो इन्होंने ये कही कि अगर भारत में पंचायती राज को स्थापित करना है तो आपको तीन स्तर पर करना पड़ेगा, तीन स्तरीय पंचायती राज।
मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये है कि आपको सबसे पहले गांव के स्तर पर एक पंचायत बनानी पड़ेगी, फिर आपको जो ब्लॉक लेवल होता है, जो जिले और गांव के बीच का लेवल होता है, आमतौर पर तहसील लेवल, तालुका लेवल, ब्लॉक लेवल, वहां पर आपको बीच की पंचायत बनानी है और फिर आपको सबसे ऊपर एक जिला पंचायत बनानी है, पूरे जिले के सारे गांवों को मिलाकर एक जिला पंचायत बनानी है। तो आप तीन स्तर पर पंचायतों को स्थापित करें, छोटी पंचायत, बीच वाली पंचायत, बड़ी पंचायत। आगे समझ में, पूरे जिले के लिए एक जिला एक पंचायत, बीच के लेवल के लिए एक पंचायत और हर गांव के लिए अलग-अलग पंचायत। इसी को कहते हैं त्रिस्तरीय, तीन स्तर वाली पंचायत। जैसे आप एग्जाम देते हैं ना, तो आप तीन स्तरीय एग्जाम देते हैं, पहले प्रीलिम्स देते हैं, फिर मेंस देते हैं, फिर इंटरव्यू देते हैं। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू, तीन स्तरीय परीक्षा है और तीनों स्तर को जब आप फाइनली निकाल लेते हैं तब जाके आपका सिलेक्शन होता है। आगे समझ में? तो तीन स्तरीय पंचायती राज पद्धति की स्थापना, जिसमें गांव स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति होगी और जिला स्तर पर जिला परिषद होगी। ये समझना मुश्किल तो नहीं है। ये समझना इसलिए मुश्किल नहीं है क्योंकि वर्तमान में भी तो यही स्थिति है। आप भारत में कहीं भी रहते हो, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कहीं भी, आपने देखा होगा कि आपके यहाँ पर एक पंचायत होती है गांव में, फिर बीच वाली पंचायत और फिर ऊपर की पंचायत, जिला पंचायत। तो ये तो वैसा ही है जैसा आज चल रहा है, इसमें, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। देखो ये रही, सबसे नीचे गांव के लिए ग्राम पंचायत, फिर उसके बाद मध्यवर्ती पंचायत और फिर जिला पंचायत या जिला परिषद। और इसको अगर आपको समझना है ना तो सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बताता हूँ। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है भारत में न्यायपालिका। कैसे? पूरे देश के लिए एक अदालत जिसे आप सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, हर राज्यों के लिए एक अदालत जिसे आप हाई कोर्ट कहते हैं, और हर जिले के लिए एक अदालत जिसे आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहते हैं। तो जिला न्यायालय हर जिले के लिए, उच्च न्यायालय हर राज्य के लिए और सुप्रीम कोर्ट पूरे देश के लिए। तो यहां आप कह सकते हैं कि जिला परिषद सुप्रीम कोर्ट है, मध्यवर्ती पंचायत हाई कोर्ट है और ग्राम पंचायत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है। आगे समझ में? आगे समझ में कि नहीं आया? आएगा, बहुत आराम से आएगा। अगर अगर आपने थोड़ा सा मेरी बात को ध्यान से सुना है ना, अगर आपका पूरा फोकस यहाँ पर है, जो बच्चे ईमानदारी से पढ़ने आए हैं मैं उनके लिए कह रहा हूँ, क्योंकि मैं रोज देखता हूँ कि सेशन में बहुत सारे असामाजिक तत्व आते हैं और वो उनका काम है, वो कर रहे हैं, उन्हें करने दो भाई। हर व्यक्ति अपना काम कर रहा है। आपको सिलेक्शन लेना है तो आपका काम है पढ़ना, आप पढ़िए। उनका काम है जो जीवन में उन्हें आगे जाके करना है वो वही कर रहे हैं और वो वही करते भी रहेंगे, उन्हें कोई नहीं रोक सकता ये काम करने से। और अच्छा है ना, ऐसे लोग आपके कंपटीशन को कम भी तो करते हैं। सोचिए कि अगर ये लोग भी ईमानदारी के साथ पढ़ने लगे और ये लोग भी ईमानदारी के साथ तैयारी करने लगे तो आपका कंपटीशन कितना बढ़ेगा।
तो इन्हें करने दीजिए जो ये करने आए हैं, इनका काम वो वो ईमानदारी से काम कर रहे हैं अपना, उनका काम वो बखूबी ईमानदारी से कर रहे हैं, तो आपका भी दायित्व बनता है कि आप भी अपना काम ईमानदारी से करें। मुझे शिकायत उनसे नहीं होती कभी, क्योंकि वो वही कर रहे हैं जो वो करने आए, आप वो नहीं कर रहे हैं जो आप करने आए, ठीक है। तो ये तीन स्तरीय पंचायतों की इन्होंने क्या कहा, इन्होंने सिफारिश की, पहली चीज। दूसरी चीज, ये तीनों स्तर आपस में अप्रत्यक्ष चुनाव द्वारा गठन जुड़े होने चाहिए, मतलब इनका गठन जो है वो अप्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा इनडायरेक्टली होना चाहिए, ये भी आपको समझ में आना चाहिए। ग्राम पंचायत की स्थापना प्रत्यक्ष रूप से चुने गए प्रतिनिधियों द्वारा होनी चाहिए। अगली सिफारिश क्या है, बलवंत राय मेहता समिति जी समिति की अगली सिफारिश ये है कि जो ग्राम पंचायत है उसकी जो स्थापना होगी इसके सदस्य चुने जाएंगे प्रत्यक्ष रूप से, ठीक है, जबकि बीच वाली और ऊपर वाली परिषद का गठन अप्रत्यक्ष रूप से चुने गए सदस्यों द्वारा होना चाहिए। अगर आपको इसको बेहतर तरीके से समझना है ना, मैं आपको बताता हूं कैसे समझ सकते हैं। हर समिति की सिफारिशों को वर्तमान प्रावधानों से तुलना करिए। क्या करेंगे, क्या करेंगे? हर समिति की सिफारिशों को वर्तमान भारत के पंचायती राज प्रावधानों से तिहत्तरवें संविधान संशोधन से तुलना करेंगे तो अपने आप सारा माजरा समझ में आ जाएगा। देखो, पहला वाला प्रावधान तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में भी है, तीन स्तरीय पंचायत भारत में वह भी है। दूसरा वाला प्रावधान नहीं है। ये बलवंत राय मेहता थोड़े से अलग चले गए। इन्होंने कहा कि पंचायत के सदस्यों को जनता के द्वारा चुनवा लो और बाकी के सदस्यों को इनडायरेक्टली चुनवा लो। पर अगर आप तिहत्तरवें संविधान संशोधन में देखोगे तो आपको पता होगा कि तीनों सदस्य, चाहे वो पंचायत के हो, मध्यवर्ती पंचायत के हो, जिला पंचायत के हो, सारे सदस्य जनता ही तो चुनती है सीधे। जिला पंचायत के सदस्य जनता चुनती है, मध्यवर्ती पंचायत के सदस्य जनता चुनती है, और निचली पंचायत के सदस्य भी तो जनता चुनती है ग्राम पंचायत के। तो ये अलग हो गया। ऐसे याद करो, ये मैं आपको तरीका बता रहा हूं याद करने का, कैसे समझ में आएगा। फिर बलवंत राय मेहता समिति ने कहा सभी योजना और विकास के कार्य इनको सौंप दो। निचले स्तर पर जितनी भी योजना है, जितने भी विकास के काम है, जैसे मान लीजिए मनरेगा जैसी कोई योजना है तो पंचायतों के द्वारा चलाओ। आपको प्रधानमंत्री आवास योजना चलानी है, पंचायतों के द्वारा चलवाओ। आपको कोई भी विकास का काम करवाना है, जैसे गांव में सड़क बनानी है, स्कूल खोलना है, कोई अस्पताल खोलना है, तो ये पंचायतों से करवाओ। सारे काम इनको सौंप दो।
पंचायत समिति को कार्यकारी निकाय और जिला परिषद को सलाहकारी, समन्वयकारी और पर्यवेक्षण निकाय होना चाहिए। जिला परिषद का अध्यक्ष जिलाधिकारी को होना चाहिए, ये इन्होंने कहा। जिला परिषद का जो अध्यक्ष है ना, वो कलेक्टर को होना चाहिए, जिलाधिकारी को आप बना दो इसका अध्यक्ष। हालांकि वर्तमान में ऐसा है नहीं, पर इस समिति ने यही सिफारिश की थी। इन लोकतांत्रिक निकायों में शक्ति और उत्तरदायित्व का वास्तविक स्थानांतरण होना चाहिए। इनका ये मानना था, बलवंत राय मेहता साहब ने कहा कि इनको सही में अधिकार दो ताकि ये बेहतर तरीके से काम कर पाए। अगर इनको अधिकार नहीं दोगे तो ये बेहतर तरीके से काम नहीं कर पाएगी। इन निकायों को पर्याप्त स्रोत मिलने चाहिए, मतलब धन, संपत्ति, पैसा। जब तक इनको पैसा नहीं दिया जाएगा, धन नहीं दिया जाएगा, तब तक ये काम कैसे करेंगे? गांव में सड़क बनानी होगी, गांव में इलेक्ट्रिक पोल्स लगाने होंगे, गांव में स्कूल खोलना होगा, तो कैसे करेंगे? अगर कोई पुल बनाना है नदी के ऊपर, तो ये सबके लिए इनको पैसा देना चाहिए। आखिरकार इन समिति को स्वीकार कर लिया गया। आपने सुना होगा भारत में एक संस्था का नाम राष्ट्रीय विकास परिषद, जिसे एनडीसी बोलते हैं, आजकल तो ये है ही नहीं, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी राष्ट्रीय विकास परिषद ने जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन में बलवंत राय मेहता समिति की जो सिफारिशें मैंने आपको अभी बताई, उन सिफारिशों को इन्होंने स्वीकार कर लिया। राजस्थान देश का पहला राज्य था जहां पंचायती राज की स्थापना हुई। ये आपने पढ़ा होगा, कई सारे एग्जाम में पूछा भी गया है। भारत का पहला राज्य आजादी के बाद जिसने अपने यहाँ त्रिस्तरीय पंचायती राज की स्थापना की, जैसा कि बलवंत राय मेहता साहब ने कहा था। ये राज्य था राजस्थान और वो शहर था नागौर। आपने सुना होगा जिले का नाम, जिले का नाम है नागौर, राजस्थान में नागौर। भारत के उस समय के प्रधानमंत्री पंडित जवाहर नेहरू ने दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर नाम के एक जिले में क्या किया, त्रिस्तरीय पंचायती राज का उद्घाटन कर दिया कि चलो ठीक है शुरू कर देते हैं। अब दो अक्टूबर क्यों चुना गया ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम महात्मा गांधी के सपने को साकार कर रहे हैं, तो महात्मा गांधी के जन्मदिन से अच्छा, बर्थडे जयंती से अच्छा कुछ हो नहीं सकता। तो दो अक्टूबर का दिन चुना गया और नागौर में ये शुरुआत भी हमने कर दी। बाद में और भी राज्यों ने इसको अपनाया, आंध्र प्रदेश ने अपनाया, दूसरा राज्य, ये भी पूछा जाता है, पहला राज्य तो सबको पता है पर दूसरा राज्य नहीं पता होता है। दूसरा राज्य है आंध्र प्रदेश। राजस्थान के बाद इस ती, तीन स्तरीय पंचायती राज को अपनाने वाला दूसरा राज्य बना आंध्र प्रदेश, जिसने उन्नीस सौ उनसठ में ही इसको लागू किया और इसके बाद तो भारत के कई राज्यों ने इस योजना को प्रारंभ कर दिया। अब यहाँ एक गड़बड़ और हो जाती है और मैं आपको बताऊं गड़बड़ क्या होती। मैंने एक बार एक क्वेश्चन पूछा, एक बार मैंने क्वेश्चन पूछा कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन को लागू करने वाला पहला राज्य, तिहत्तरवें संविधान संशोधन को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? कई बच्चों ने कहा सर राजस्थान और नागौर। तो मैंने उनको उस समय भी बताया था कि आप पढ़ते तो लेकिन ठीक से नहीं पढ़ते और ध्यान से नहीं पढ़ते। तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ 93 में, राजस्थान के नागौर में पंचायत की स्थापना हुई 1959 में। तो आपको पहले क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा क्या है। भारत में पहली पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान में आई, नागौर में आई, नो डाउट सही है। लेकिन तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू करने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश है, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायती राज कानून पास करके उनकी स्थापना करने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश, और दोनों को समझने की कोशिश करिए। आगे समझ में? अब आपको ऐसा लग रहा है कि भाई बलवंत राय मेहता समिति आई, उसकी सिफारिश आई, उसको स्वीकार कर लिया, भारत में पंचायती राज व्यवस्था भी आ गई, तो फिर आगे क्या दिक्कत हो गई? फिर अशोक मेहता समिति क्यों आई, फिर दूसरी समितियां क्यों आई? तो इसको ऐसे समझो कि आपने एक डॉक्टर को, आप बीमार थे, आपने एक डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने आपका चेकअप किया, आपका टेस्ट लिखा, रिपोर्ट आई, आपको दवाई गोली दे दी, लेकिन उसकी दवाई से आपकी बीमारी ठीक नहीं हुई। मतलब बीमारी अभी भी बनी हुई है, आपकी तकलीफ, आपका दर्द, आपका पेन अभी भी वही है, उस डॉक्टर के इलाज का आपको फर्क नहीं पड़ा। तो क्या कीजिएगा? दूसरे डॉक्टर को दिखाइएगा। तो फिर हम दूसरे डॉक्टर के पास जाते हैं। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशें लागू करने के बाद भी पंचायती राज संस्थाओं का उद्धार नहीं हुआ। जो हमने सोचा था कि भारत में पंचायती राज संस्थाएं उन्नति करेगी, प्रगति करेगी और नए नए जो है विकास के माइलस्टोन जो है हासिल करेगी, वो हुआ नहीं। तो हमें डॉक्टर बदलना पड़ गया, ठीक है। 1960 के दशक के मध्य तक बहुत से राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं की स्थापना भी कर ली, फिर भी इन राज्यों की इन संस्थाओं में स्तरों की संख्या, समिति, परिषद की स्थिति, इनका कार्यकाल, संगठन, काम, राजस्व, अन्य तरीकों में अंतर था। सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि हर राज्य ने अपने अपने तरीके से लागू किया। किसी राज्य ने पंचायतों का कार्यकाल अलग रखा, किसी ने अलग रखा, किसी ने अलग रखा। तो हर राज्य को जैसा ठीक लगा वैसे वैसे वो कहते हैं ना, हमारे एक बहुत बढ़िया कहावत है, कहावत नहीं मतलब ऐसा कहा जाता है कि इतिश्री कर लेना, सिर्फ फॉर्मेलिटी निभाई गई। राज्यों से कहा गया कि ऐसा करो तो उन्होंने कहा अब मना तो नहीं कर सकते ना केंद्र सरकार को, तो सिर्फ उनका मन रखने के लिए उन्होंने वो काम कर दिया, पंचायतों की स्थापना कर दी, लेकिन गंभीरता के साथ उन्होंने पंचायतों को अधिकार नहीं दिए। समस्या ये थी कि राज्यों की नीयत साफ नहीं थी। आप पूछेंगे क्यों?
कारण यह है कि कोई भी कोई भी व्यक्ति अपने अधिकारों में कटौती क्यों करना चाहेगा? आज आप मुझे बताइए कि गांव में पंचायतों के पहले जो सड़कें बनती थी, गांव में जो पैसा खर्च होता था, ये कौन करता था? ये सब राज्य सरकार करती थी। तो राज्य सरकार के विधायक, मंत्री, राज्य सरकार के लोग अपने अधिकारों में कमी क्यों करेंगे? और फिर दूसरा ये कि भ्रष्टाचारी का भी तो मौका मिलता है कि नहीं? अगर गांव की सड़क वो लोग बनाएंगे तो उसमें भ्रष्टाचारी का मौका उनको मिलेगा, उसमें से पैसा खाने का मौका उनको मिलेगा, और वही काम कोई दूसरा कराएगा तो उनको थोड़े ना कुछ मिलना उसमें से। तो हमारे यहाँ पर कई राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं को वास्तविक अधिकार दिए ही नहीं, सिर्फ नाम के लिए, प्रतीक के तौर पर सजाने के लिए कि देखो ये पंचायती राज संस्थाएं हैं, स्थापित कर ली। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? तो ये फिर भी सफल नहीं हुआ। उदाहरण के लिए राजस्थान ने तीन स्तरीय पंचायती राज को अपनाया, तमिलनाडु ने दो स्तरीय पंचायतों को अपना लिया, और पश्चिम बंगाल ने तो चार स्तर बना लिए। किसी ने दो, किसी ने तीन, किसी ने चार, जिसको जितना मन पड़ा वैसा उसने बना लिया, क्योंकि एक जैसा करने की बाध्यता थी नहीं। तो ये पूरा फेल हो गया मामला। सरकार को लगा कि यार ऐसे तो काम नहीं चलेगा। सरकार ने एक और डॉक्टर को पकड़ा। इस बार भी कोई मेहता साहब ही थे, पहले भी मेहता थे, दूसरे भी मेहता थे। 20 साल के बाद 1957 से ठीक 20 साल के बाद 1977 में एक और समिति का गठन हुआ जिसके अध्यक्ष थे अशोक मेहता साहब। ये बात है 1977 की और सरकार थी जनता पार्टी की। ये बहुत विचित्र काल है, आपको पता है भारत में आप सभी जानते हैं कि इंदिरा गांधी सरकार एक समय तानाशाह बनी। इंदिरा गांधी सरकार ने भारत में आपातकाल लगाया, कई सारे लोगों के अधिकार छीन लिए, सब कुछ किया। आखिरकार जनता ने उनको हटा दिया और मोरारजी देसाई की सरकार नेतृत्व में भारत में पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी केंद्र में। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, आपको पता होगी। ये पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी। तो मोरारजी देसाई साहब ने, उनकी जनता पार्टी की सरकार ने एक समिति का गठन किया कि अब पंचायती राज को कैसे ठीक किया जाए। तो दिसंबर 1977 में अशोक मेहता की अध्यक्षता में पंचायती राज संस्थाओं पर एक समिति का और गठन हुआ कि भाई शायद दूसरे मेहता साहब जो है, दूसरे मेहता साहब सही राय राय दे दें, सही इलाज बता दें। अगस्त 1978 में मेहता साहब ने अपनी रिपोर्ट सौंपी और देश में जो पंचायती राज संस्थाएं जो एक बार जो एक प्रकार से मरणासन्न अवस्था में थी, कोई कोई जान नहीं थी उसके अंदर, उसको पुनर्जीवित और मजबूत करने के लिए 132 सिफारिशें की। 132 सिफारिशें इन्होंने इसलिए की ताकि पंचायती राज संस्थाओं को भारत में वास्तविक रूप से मजबूत बनाया जा सके। अब इनका क्या मानना था, इनकी क्या सिफारिशें थे, वो समझो आप।
सबसे पहले सिफारिश तो ये है, अशोक मेहता साहब ने कहा कि शायद तीन स्तर कंफ्यूजन बढ़ा रहे हैं, पंचायतों के तीन नहीं दो स्तर होने चाहिए। अगर आप तीन स्तर रखते हैं तो उससे ज्यादा दिक्कतें हो रही है, आप बीच वाला स्तर हटा दें, सिर्फ जिला स्तर पर एक जिला परिषद बनाओ सारे जिला के गांवों को मिला के, और पंचायत गांव के स्तर पर ग्राम पंचायत बनाओ, बीच वाले को डिलीट कर दो, इरेज कर दो। आ रहा है समझ में? तो जहां पर बलवंत राय मेहता साहब ने तीन स्तर का कहा, अशोक मेहता साहब नया रास्ता लाए, दो स्तर कर दो इसको, हटाओ बीच वाला। तो इन्होंने कहा कि भारत में तीन स्तरीय पंचायतों की जगह दो स्तरीय पंचायतें आप बना दीजिए, बीच वाले को हटाइए। जिला स्तर पर एक जिला परिषद बनाओ, मतलब जिला पंचायत बनाओ, और उससे नीचे पंद्रह से बीस हजार जनसंख्या वाले गांवों के समूह होने चाहिए, ठीक है। तो ये दो चीज इसने कही। आप लोगों ने पढ़ा होगा अशोक मेहता समिति की सिफारिशों को। ये बीच वाले स्तर को हटाने के पक्ष में थे, ये सिर्फ नीचे और ऊपर के स्तर को रखना चाहते थे। फिर विकेंद्रीकरण के लिए राज्य के बाद जिला ही प्रथम बिंदु होना चाहिए, मतलब राज्य के बाद सारे अधिकार नीचे जिले के पास होने चाहिए। जिला परिषद एक कार्यकारी निकाय होनी चाहिए और राज्य स्तर पर योजना और विकास के लिए जिम्मेदार बनाया जाए उसको, मतलब जिला स्तर पर जिला परिषद ही तय करे कैसी योजना बनाई जानी चाहिए, क्या-क्या करना चाहिए। फिर इन्होंने एक बात कही कि आपने बारात तो बुला ली पर बाराती तो बुला ही नहीं, समझ रहे हो? बारात को बुलाने के बुलाने से बारातियों को भी तो बुलाना पड़ता है, नहीं तो रंग कौन जमाएगा बारात में। हो ये रहा था कि पंचायतों के चुनाव को राजनीतिक पार्टियां सीरियस नहीं ले रही थी, मतलब राजनीतिक पार्टियों की भागीदारी थी नहीं, भले कोई भी लड़े जीते इन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, इन्हें पता था कि वहां कुछ है ही नहीं। आप समझ रहे हैं? आज जैसे आपने देखा होगा ना कि हमारे यहाँ पंचायतों के जो चुनाव होते हैं तो हर पार्टी जी जान लगा देती है। भारत की बड़ी-बड़ी पार्टियां भी पंचायती चुनाव में अपने उम्मीदवार उतारती है, एक बढ़िया माहौल बनता है, रोज ढोल धमाके बजते हैं, आपके सामने हाथ जोड़ के उम्मीदवार एक के बाद एक आते हैं और वो जीतने के लिए आपसे कहते हैं। वो सारी चीजें पहले नहीं होती थी। पहले राजनीतिक पार्टियां जो है वो भाग ही नहीं लेती थी। तो अशोक मेहता साहब ने कहा कि सभी स्तर पर राजनीतिक पार्टियों की भागीदारी बढ़ाओ। जब तक राजनीतिक पार्टियां नहीं आएंगी तब तक लोगों का इंटरेस्ट नहीं आएगा। समझ रहे हैं आप? जैसे अगर बड़ी-बड़ी पार्टियां अपने उम्मीदवार उतारती है तो लोगों का इंटरेस्ट जगता है।
अब यहाँ क्या बड़ी बड़ी पार्टियां आ ही नहीं रही है, वो कोई किसी को उतार नहीं रही है, वो चुनाव लड़ नहीं रही है, उनकी भागीदारी नहीं है, तो लोगों को भी कोई इतना मतलब नहीं है पंचायतों के चुनाव से। तो माहौल बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको राजनीतिक पार्टियों की भागीदारी बढ़ानी पड़ेगी। फिर इन्होंने ये कहा कि पंचायतें काम कैसे करेगी जब तक पैसा नहीं होगा। पंचायतों को काम करने के लिए पैसा तो चाहिए, और इनके आर्थिक स्रोतों के लिए इनको आप टैक्स लगाने की शक्ति दो, कराधान की शक्ति, मतलब इनको टैक्स लगा के पैसा कमाने की, राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत तो टैक्स होता है। बल अशोक मेहता साहब ने कहा इनको टैक्स लगाने की शक्ति दो और इनको टैक्स लगा के पैसा कमाने का पावर होना चाहिए। जिला स्तर के अभिकरण और विधायकों से बनी समिति द्वारा इस संस्था का नियमित सामाजिक लेखा परीक्षण होना चाहिए। एक शब्द है जो शायद आप में से कई लोगों ने नहीं सुना होगा, जिसे सोशल ऑडिट कहते हैं। सोशल ऑडिट क्या होता है? एक सीएजी का ऑडिट तो सुना होगा आपने कि सीएजी भारत में एक संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 148 भारत के संविधान का एक नियंत्रक महालेखा परीक्षक की व्यवस्था करता है। क्या करता है सीएजी? सीएजी केंद्र सरकार, राज्य सरकार के द्वारा किए गए खर्चों का हिसाब चेक करता है ना, ऑडिट करता है। तो इन्होंने ये कहा कि सोशल ऑडिट होना चाहिए। सोशल ऑडिट मतलब, सोशल ऑडिट का मतलब है कि जहां पर जनता और आम लोग खुद जाके चेक करें काम को। जैसे मान लीजिए कि कोई पुल बनाया गया गांव में, और उस पुल में जैसे आपने कई बार सुना हो भारत में आरोप लगते हैं कि कई सारी चीजें ऑन पेपर होती, आज नहीं पहले होती थी, ऑन पेपर या पेपर पे जो है एक पुल बन गया है गांव में बढ़िया सा, और उसमें इतना इतना पैसा खर्चा हुआ, पर गांव में उस पुल के दूर दूर तक पता ही नहीं है। पुल तो छोड़िए, वहां पर रपट तक नहीं बनी। अभी भी लोगों को नदी पार करना हो तो ये तो नाव से करते हैं या तैर के करते हैं, लेकिन कागजों पर गांव में पुल बन चुका है, उस गांव का विकास आसमान पर है। ये बात आपको पता होगी, भारत में बहुत पुरानी बीमारी थी कि ऑन पेपर बहुत कुछ होता है। गांव में सड़क बन गई है पेपर में, गांव में पानी की टंकी बन चुकी है, ऑन पेपर पैसा भी जा चुका है, हाँ वो टंकी जो है है भी सही, लोग उसका फायदा उठा रहे हैं, पर कहाँ है टंकी? पानी की टंकी तो है ही नहीं गांव में, वो सड़क तो है ही नहीं जिस सड़क का पैसा ये लोग खा चुके। वो सारा पैसा जो है क्या होता था, वो सारा पैसा भ्रष्टाचारी की भेंट चढ़ जाता था। वो सारा के सारा पैसा सारे विधायक, मंत्री, अधिकारी ये सब मिल बांट के खा जाया करते थे, और गांव के उस सड़क का, पुल का, टंकी का कोई अता पता नहीं। तो एक नई चीज को लेकर मैं आपको बताऊं कि एक नया सुझाव आया कि सोशल ऑडिट होना चाहिए। क्यों ना कुछ लोग, गणमान्य लोग, चाहे वो विधायक सांसद जैसे हो, आम लोग हो, समाज के वरिष्ठ लोग हो, समाज जो एनजीओज हैं या समाज सेवा करने वाले जो लोग हैं, ये जाएं और जाके मौके पर जाके देखें कि वो पुल बना है कि नहीं बना है, या कितने में बना है, बना है तो उसके कितना पैसा खर्चा हुआ है, उसकी मजबूती कैसी है, क्या सरकार ने खाली नाम के लिए सड़क बना दी है, मजबूत सड़क बनाई है। ये सबको कहते हैं सोशल ऑडिट। आ गया समझ में?
आया समझ में कि नहीं आया? ताकि कोई भी चीज ऑन पेपर ना हो, वो वास्तविक रूप से हो। तो इसी को सोशल ऑडिट कहते हैं। तो बल अशोक मेहता साहब ने सिफारिश की कि सोशल ऑडिट होना चाहिए, जो भी काम हो उस काम को जाके जनता खुद चेक करे। आया समझ में? तो ये चीज इन्होंने कहा ताकि जो पैसा यहां से भेजा जाता है, जैसे आपने सुना होगा राजीव गांधी साहब भारत के एक पूर्व प्रधानमंत्री, जिन्होंने सच में ये बात कही थी कि जब केंद्र से एक रुपया आता है ना, तो वो एक रुपया नीचे आते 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 पूरा भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ जाता है और नीचे आते आते महज कुछ पैसे लोगों के हिस्से आते हैं। वास्तविकता यही थी कि भ्रष्टाचार अपने चरम पर था, सारा पैसा बीच में। अगर आप क्या लगता है इस देश में संसाधनों की कमी है? नहीं है। अगर ईमानदारी से हमारे सारे संसाधनों का प्रयोग जनता के हित में किया गया होता तो ये देश का विकास कहीं गुना ज्यादा हो चुका होता। पर होता यह है ना कि पहले ही कम है और उसको हम और कम कर देते हैं, ये वैसी स्थिति। फिर राज्य सरकार को उन्होंने ये सिफारिश की कि पंचायती राज संस्थाओं का अतिक्रमण नहीं करेगी राज्य सरकार। अशोक मेहता समिति ने बहुत अच्छी बात बोली कि राज्य सरकारों की मनमानी बंद होनी चाहिए। ये राज्य सरकारें पंचायती राज सरकारों के अधिकार दे ही नहीं रही, और दे रही तो वो काम भी यही कर रही, कहने के लिए दे रखे हैं ये काम। तो इनका अधिकार को छीनना बंद करे और अतिक्रमण करने की दशा में छह महीने की जो है, अगर मान लो आप कोई पंचायत को भंग कर दें तो छह महीने में चुनाव होने चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि जो न्याय पंचायत है उसको विकास पंचायत से अलग रखा जाए। एक होती है न्याय पंचायत, मतलब जिसका काम होता है अदालत की तरह काम करने का, फैसले सुनाने का, मुकदमे सुनने का, मामले सुनने का, और एक होती है विकास पंचायत जो गांव में विकास का काम करती है। दोनों को अलग रखो, ये इनका मानना था। एक योग्य न्यायाधीश न्याय पंचायतों का सभापति या न्यायाधीश होना चाहिए। फिर राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी के द्वारा मुख्य चुनाव आयुक्त के परामर्श से पंचायती राज चुनाव कराए जाने चाहिए। उस समय भारत में कोई राज्य निर्वाचन आयुक्त नहीं हुआ करता था, आपको पता है। राज्य निर्वाचन आयोग कब आया? राज्य निर्वाचन आयोग आया तिहत्तरवें संविधान संशोधन से, ये बात आपको भी पता है, मुझे भी पता है। तो आपने कभी सोचा है कि राज्य निर्वाचन आयोग के पहले चुनाव कौन करवाता था? पंचायतों के। ये तो 93 की बात है कि एक राज्य निर्वाचन आयोग आया। तो राज्य निर्वाचन आयोग के पहले की स्थिति में आपको बताऊं कि अशोक मेहता साहब ने सिफारिश की थी कि जो केंद्रीय निर्वाचन आयोग है, भारत निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसका हर राज्य में एक मुख्य निर्वाचन अधिकारी होता है जिसे बोलते हैं चीफ इलेक्शन ऑफिसर, सीईओ। हर राज्य में एक मुख्य निर्वाचन अधिकारी आप देखेंगे आपको मिलेगा। तो मुख्य निर्वाचन अधिकारी को करवाने चाहिए पंचायती राज के चुनाव।
ठीक है, ताकि चुनाव में धांधली ना हो और निष्पक्षता के साथ चुनाव हो जाए। फिर विकास के काम जिला परिषद को दे दो, मतलब जिला परिषद ही सारे विकास के काम करे और सारे विकास कर्मचारी इसके नियंत्रण में होने चाहिए, देखरेख में होने चाहिए। फिर पंचायती राज के समर्थन में लोगों को प्रेरित करने के लिए स्वैच्छिक संगठन की भूमिका होनी चाहिए, क्योंकि मैंने आपसे कहा उस समय भारत में लोग पंचायती राज को समझते ही नहीं थे कि होता क्या है ना। आजकल तो सबको पता है कि पंचायती राज क्या होता है, लेकिन तब नहीं पता था कि पंचायती राज क्या होता है, इसके अधिकार क्या होते हैं, चुनाव में भाग लेना क्यों जरूरी है पंचायती राज में, सब नहीं पता था। तो लोगों को जागरूक करो। फिर इन्होंने ये कहा कि राज्य की मंत्री परिषद में एक मंत्री की नियुक्ति भी करो। अशोक मेहता साहब ने यह कहा कि पंचायती राज की देखभाल के लिए उसके मामलों को, जैसे राज्य में गृह मंत्री होता है, राज्य का एक वित्त मंत्री होता है, एक शिक्षा मंत्री होता है ना, वैसे तुम राज्य में एक पंचायती राज मंत्री क्यों नहीं बनाते हो? हर राज्य में एक पंचायती राज मंत्री हो जो राज्य सरकार की कैबिनेट का हिस्सा होना चाहिए, मंत्री होना चाहिए, और उसका काम होना चाहिए पंचायती राज से जुड़े हुए मामलों की देखरेख करना। जनसंख्या के आधार पर अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए स्थान आरक्षित होना चाहिए, ये इन्होंने कहा था। बलवंत राय मेहता समिति ने एससी एसटी के लिए आरक्षण की बात नहीं कही। अशोक मेहता समिति ने कहा कि भाई समाज के वो वर्ग जो पिछड़े हैं उनकी तो भागीदारी नहीं है, आप एक काम करिए, अनुसूचित जाति और जनजाति के लोगों को स्थानों का आरक्षण कर दीजिए। और मैं आपको बता दूं इसकी क्या जरूरत थी, इसकी जरूरत थी, आप समझो, हालांकि आजादी के बाद हमने संविधान में अनुच्छेद सत्रह जोड़ा, आपको पता है सत्रह क्या है, अस्पृश्यता का अंत, अनटचेबिलिटी को खत्म करने से जुड़ा है हमारा संविधान का अनुच्छेद सत्रह। लेकिन क्या भारत में छुआछूत खत्म हो गई? खास करके अगर आप दूर दराज के गांव में जाएंगे, आज भी बहुत सारे गांव में छुआछूत का पालन किया जाता है। आज भी गांव में सवर्ण चलता है, दलित चलता है, ऊंची जाति के लोग नीची जाति के लोगों, कई सारे गांव में, वैसे तो बहुत कुछ सुधरा है, पर कई सारे गांव में ऊंची जाति के लोग अपने बराबर नीची जाति के लोगों को नहीं बिठाते। तो भारत में एक समस्या ये थी कि गांव में जातिवाद और छुआछूत भी बहुत था। तो अगर मान लीजिए कि कोई निचली जाति का व्यक्ति, अनुसूचित जाति का व्यक्ति पंचायत के चुनाव में खड़ा होने लगे तो वो हो ही नहीं सकता, वो नहीं हो सकता था, क्योंकि उसको प्रताड़ित किया जाता, उसको डराया धमकाया जाता कि अब आप भी हमारे बराबर खड़े होंगे। आमतौर पर पंचायत के चुनाव में खड़े होते थे, आपको पता है, बड़े-बड़े रईस लोग, बड़ी-बड़ी उच्च जातियों के लोग। तो ऐसे में अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों का यहाँ कोई प्रतिनिधित्व नहीं था। अशोक मेहता समिति ने कहा कि इनके लिए स्थान का आरक्षण कर दो, जब तक ऐसा नहीं करोगे तब तक इन लोगों की भागीदारी नहीं होने वाली। समझ गए आप?
तो ये ये सिफारिश और थी। फिर पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता, एक बहुत बढ़िया बात जो अशोक मेहता साहब ने कही कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता दे देनी चाहिए, हालांकि सरकार ने उस समय ऐसा नहीं किया। तो ये अशोक मेहता समिति समझ में आ गई। लेकिन इससे पहले कि अशोक मेहता समिति का कार्यकाल पूरा होता और सरकार कुछ कर पाती, सरकार ही चली गई। जनता पार्टी की सरकार आपको पता है कि बीच कार्यकाल में भंग हो गई और अशोक मेहता समिति की का जो सिफारिशें उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। ये एक बदकिस्मती है कि अशोक मेहता साहब की इतनी बढ़िया सिफारिशें जो हैं लागू नहीं हो पाई, क्योंकि जनता पार्टी की सरकार जिन्होंने समिति को नियुक्त किया था वो सरकार ही चली गई। आ रहा है समझ में? तो ये हो गया अशोक मेहता समिति। फिर भी कर्नाटक, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश, तीन राज्यों के नाम याद रखिएगा। फिर भी तीन राज्यों ने अशोक मेहता समिति की सिफारिशों को ध्यान में रखकर पंचायती राज संस्थाओं के पुनरुद्धार के लिए कुछ कदम उठाए। अब अगली समिति का नाम क्या है? दो समितियां मैंने आपको अभी तक बता दी है। पहली समिति कौन सी है? पहली समिति है बलवंत राय मेहता 57 में। दूसरी समिति है ठीक 20 साल के बाद अशोक मेहता 1977। और तीसरी समिति इसके 8 साल के बाद आई और इस समिति का नाम है जी वी के राव समिति। इंदिरा गांधी की मृत्यु हो चुकी थी 1984 में। इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद में राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री बन चुके थे। तो ये प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल की बात है। तो 85 में ग्रामीण विकास और गरीबी उन्मूलन के कार्यक्रम की समीक्षा के लिए एक प्रशासनिक व्यवस्थाओं के लिए योजना आयोग ने 1985 में जीवी के राव की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया। इस समिति ने भी थोड़ी बहुत स्टडी की पंचायती राज से जुड़ी हुई समस्याओं की, और ये इस निष्कर्ष पर पहुंची कि विकास प्रक्रिया दफ्तरशाही से युक्त होकर पंचायती राज से अलग हो गई। मतलब यहां भी नौकरशाही हावी हो गई है और यहां भी किसी भी तरह का काम जो है ईमानदारी से नहीं हो रहा है, मतलब हम अपने मूल उद्देश्य से भटक गए हैं। यहाँ भी लाल फीताशाही, नौकरशाही ये सब हावी हो चुकी है, अफसरशाही हावी हो चुकी है। विकास प्रशासन के लोकतांत्रिकरण के विपरीत इसका नौकरशाहीकरण हो चुका है और इस वजह से पंचायती राज संस्थाएं कमजोर हो गई हैं। मतलब एक व्यक्ति का हमें इलाज करना था, लेकिन उस इलाज को करते करते हम दूसरी बीमारी खड़ी करके बैठ गए, उसको कोई साइड इफेक्ट हो गया गोलियों का और वो और बीमार हो गया, ऐसी स्थिति यहां पर हो गई। तो उन्होंने इसे बिना जड़ की घास कहा।
एक बहुत बढ़िया शेर आपने सुना होगा जो कुछ इस प्रकार से कहता है कि ताउम्र में, ठीक है, आईने को साफ करता रहा, मतलब चेह-, जो धूल थी वो चेहरे पर थी और मैं आईने को साफ कर, तमाम उम्र में ये भूल करता रहा कि धूल जो है वो चेहरे पर थी और मैं आईना साफ करता रहा। इसका मतलब आप जानते हैं, इसका मतलब ये है कि आप कितना भी शीशे को साफ कर लीजिए, अगर धूल आपके चेहरे पर है तो फिर आपका चेहरा गंदा ही दिखेगा, आपका चेहरा जो है अच्छा नहीं दिख सकता, समझे? तो ये वही बात थी कि असली समस्या कुछ और है। मेरी बात समझने की कोशिश करिए। असली समस्या क्या थी मैं आपको बता दूं। असली समस्या ये थी कि जिन राज्य सरकारों को पंचायती राज संस्थाओं को ईमानदारी से लागू करना था इस सबको और उनको शक्तियां देनी थी, वो कर ही नहीं रही थी ऐसा। आप कितनी समितियां बना लो, जब तक राज्य सरकारें खुद नहीं करना चाहती तब तक कुछ हो सकता है। और आप बोलेंगे कि राज्य सरकार क्यों नहीं करना चाहती, अभी बोला कोई मजबूरी है क्या? अगर मान लीजिए आपसे कोई व्यक्ति किसी काम को करने के लिए कहे तो कई सारे लोग नहीं कहते कोई जबरदस्ती क्या नहीं करना हमारा मन। तो राज्य सरकारों ने कभी इसको गंभीरता से नहीं लिया और इसलिए पंचायती राज भारत में सही से काम ही नहीं कर पा रहा था। और जीवी के राव साहब ने बहुत बढ़िया बात बोली, उन्होंने कहा कि ये तो बिना जड़ की घास है। बिना जड़ की घास का मतलब क्या होता है? मतलब आपने देखा होगा कि जब घास जो होती है ना, नीचे से जड़ से पकड़ के उसको रखती है जड़ उसको, तो अब अगर पानी आता है, कोई भी ऐसा बाढ़ आती है, तो वो जड़ की वजह से घास वहीं पर रहती है, वो कहीं जाती नहीं, क्योंकि जड़ उसको पकड़ के रखती है। आपकी पंचायती राज संस्थाओं में कोई जड़ ही नहीं है जो उनको पकड़ के रखे, ये तो सरकारों के जो है मनमानी में बह जाती है। इनको जड़ दो, इनको कुछ ऐसे प्रावधान दो कि राज्य सरकार की मनमानी से जो इनकी रक्षा कर पाए। जैसे जड़ उस घास की रक्षा करती है कि नहीं, पानी से, बहाव से, बाढ़ से, वैसे ही संवैधानिक प्रावधान होने चाहिए जो इनकी रक्षा करे राज्यों की मनमानी से। आ रहा है समझ में कि नहीं आया? ठीक है, इज दैट क्लियर? तो अगर आपसे कभी ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को बिना जड़ की घास कहा, बताओगे ना कौन? किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को बिना जड़ की घास कहा? आगे समझ में, जी वी के राव समिति। तो जीवी के राव समिति भी अपना काम करके, वो समितियां कुछ नहीं कर सकती भाई, हमें अपना काम हमें खुद करना पड़ता है, जब तक हम नहीं करेंगे कुछ नहीं होगा। फिर राजीव गांधी सरकार ने 1986 में लोकतंत्र और विकास के लिए पंचायती राज संस्थाओं का पुनरुद्धार नाम से, ठीक है, इस अवधारणा पर एक पत्र तैयार करने के लिए एक समिति का और गठन कर दिया। फिर एक और समिति आ गई।
हम समिति समिति खेल रहे हैं बस, और ये समिति समिति का खेल चलता ही रहेगा। मैंने आपसे कहा कि शीशे को साफ करने से कुछ होना जाना नहीं है, तो हमने एक और समिति बना दी। इस बार समिति के अध्यक्ष थे एल एम सिंघवी। तो सिंघवी समिति आती है 1986 में। ये बहुत पुराना खेल है भारत में, नेताओं का, सरकारों का, समिति समिति खेलने का, आयोग आयोग खेलने का। कहीं भी कुछ हो जाए तो एक जांच समिति बनाएंगे, कहीं भी कुछ हो गया तो आयोग गठित कर देंगे, वो इस पे जा, लेकिन इससे कुछ होता थोड़े ना है। तो एल एम सिंघवी समिति का गठन हुआ और एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश क्या, देखो एल एम सिंघवी समिति ने बिल्कुल वो बात बोल दी, मतलब इन्होंने सही जगह प्रहार किया। एल एम सिंघवी साहब ने कहा कि इनको संरक्षण की जरूरत है, ठीक है। आपने कोई पौधा रोपा और वो पौधा जो है बारिश आई, आंधी आई तो पौधा गिर गया, फिर आपने एक और पौधा लगाया वो भी गिर गया। तो आप सीधी सी बात है कि आपको उन आंधी तूफानों से, वहां चलने वाली हवाओं से उस पौधों को बचाने की जरूरत है। उस पौधे को बचाने के लिए आसपास आपको कुछ कवर करना पड़ेगा ताकि हवा की रफ्तार कम हो जाए और संरक्षण देना पड़ेगा, नहीं तो वो पौधा टिक नहीं पाएगा। इन्होंने कहा कि इनको संवैधानिक संरक्षण की जरूरत है, मान्यता दो इनको संविधान में, डाल दो संविधान में इनके प्रावधान। अगर संविधान में लिखा होगा तो कोई राज्य सरकार मनमानी कर सकती? बिल्कुल नहीं। हमारे यहाँ एक प्रावधान है, अगर मैं आपको बताऊं प्रावधान कौन सा है, अनुच्छेद 356 और 365 तो पढ़े ही होंगे आप लोग। 356 और 365 ये आधार है किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने के। किसी राज्य सरकार की मनमानी अगर चल रही है ना तो उसके हाथ से शासन अपने हाथ में लेने के, ये एक स्पेशल पावर है भारत में, भारत के राष्ट्रपति के पास, केंद्र सरकार के पास। तो अगर संविधान में लिखा होगा और फिर कोई राज्य सरकार ने मनमानी की और फिर कोई राज्य सरकार ने मानने से मना किया तो तुम इस अनुच्छेद का प्रयोग कर सकते हो। मतलब कोई राज्य सरकार अब ऐसा नहीं करेगी, अब जरूरत ही नहीं करेगी। तो इन्हें संवैधानिक रूप से मान्यता दे दो। इस काम के लिए भारत के संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा जाए। बहुत बढ़िया बात, एक नया अध्याय जोड़ दो संविधान में ही, डाल दो इन चीजों को, ठीक है। इनमें पंचायती राज के स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के संवैधानिक उपबंध डाल दिए जाएं कि भाई पंचायती राज के चुनाव कैसे होंगे, इनके क्या प्रावधान होंगे, स्वतंत्र कैसे होंगे चुनाव, निष्पक्ष कैसे होंगे, ये सब चीजें आप उसमें कर दो। फिर गांव के समूह के लिए न्याय पंचायतों की स्थापना करो, ग्राम पंचायतों को ज्यादा व्यवहारिक बनाने के लिए गांवों का पुनर्गठन करो। इसने ग्राम सभा की महत्ता पर भी जोर दिया। मतलब एल एम सिंघवी साहब ने कहा कि ग्राम सभा का महत्व समझो। ग्राम सभा बहुत शक्तिशाली हो सकती है और ग्राम सभा अपने यहाँ पर सारे विकास के कामों को कराने में आपकी सबसे बड़ी सहयोगी हो सकती है। तो ग्राम सभा को लेके आपको पता है भारत में तिहत्तरवें संविधान संशोधन में भी पढ़ाऊंगा ग्राम सभा। ग्राम सभा होती क्या है और ग्राम सभा का क्या जो है गठन होता है, संगठन होता है, संरचना क्या होती है। एल एम सिंघवी साहब ने ये बोला कि पंचायतों को ज्यादा आर्थिक संसाधन उपलब्ध कराए जाएं। अब यार ये तो बड़ी समस्या भारत में हमेशा से है। पिताजी की खुद की इनकम कम है तो बेटे को पॉकेट मनी तो वो ज्यादा दे नहीं सकते ना, समस्या तो ये। हमारे यहाँ तो देश में सबसे पहले तो केंद्र सरकार, उनकी ही आय कम होती है, उनकी खुद की हालत खराब है, उनके खुद के स्रोत कम है। उसके बाद राज्य सरकार पूरी तरह से केंद्र पर निर्भर है तो केंद्र में को राज्य को भी देना पड़ता है। फिर राज्य सरकार तो वैसे ही बुरे दौर से गुजरी, उनकी आर्थिक तंगी का तो आपको पता ही है। तो राज्य सरकारें कहाँ से देंगी पंचायतों को अब वित्तीय संसाधन? खुद की आमदनी अठन्नी हो रखी है। तो राज्य सरकारों के पास जो भी है वो वैसे ही कम है, लेकिन फिर भी वो पंचायतों को देंगे, लेकिन उसमें भी राज्य सरकारों ने ईमानदारी से काम नहीं किया। आज भी पंचायतों के वित्तीय स्रोत कम है। मैं आपको बताऊंगा पंचायती राज संस्थाओं के विकास में बाधा क्या है। तो आर्थिक संसाधन दिए जाएं ज्यादा और इनके चुनाव और उनके विघटन और इनके कार्यों से संबंधित जो भी विवाद हो उनके लिए ट्रिब्यूनल की स्थापना की जाए। ट्रिब्यूनल वाला पार्ट मैं पढ़ा चुका हूं, पढ़ा है ना मैंने आपको चौदह का अधिकरण ट्रिब्यूनल वाला पार्ट। इसके बाद में आती है थुंगन समिति, आखिरी समिति है बस ये। देखो अभी तक कितनी हो गई, बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, जीवी के राव, एल एम सिंघवी, चार समिति हो गई। आखिरी समिति है थुंगन समिति, पी के थुंगन। 1988 में फिर राजीव गांधी साहब के कार्यकाल में संसद की सलाह पर एक और समिति पी के थुंगन की अध्यक्षता में एक और समिति का गठन हुआ राजनीतिक और प्रशासनिक ढांचे की जांच करने के उद्देश्य से। इस समिति ने भी पंचायती राज व्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए सुझाव दिया। इस समिति ने कहा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान कर दी जाए, वही चीज रिपीट कर दी। सिंघवी साहब ने जो कहा थुंगन साहब ने उसको रिपीट कर दिया। मतलब अब इस बात पे मोहर लग चुकी थी कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता देनी ही पड़ेगी और कोई ऑप्शन नहीं। थुंगन समिति ने यह बोला कि गांव, प्रखंड और जिला स्तर पर तीन स्तरीय पंचायती राज होना चाहिए, जो भारत में आगे शामिल किया गया। यही बात बलवंत राय मेहता समिति ने भी कही। जिला परिषद को पंचायती राज व्यवस्था की धुरी होना चाहिए, मतलब जिला परिषद को ज्यादा अधिकार दिया जाना चाहिए इस पूरे मामले में। जिले में योजना निर्माण और विकास की एजेंसी के रूप में जिला परिषद को काम करना चाहिए और इनका कार्यकाल पांच साल का निश्चित होना चाहिए। ये अच्छी बात है।
थुंगन साहब ने कहा पांच वर्ष का कार्यकाल इनका निश्चित कर दिया जाए और पांच वर्ष के कार्यकाल से पहले चुनाव नहीं होने चाहिए, अगर हो तो फिर नए चुनाव होने चाहिए, मतलब अगर भंग कर दे तो। थुंगन समिति ने यह भी कहा कि राज्य स्तर पर एक योजना मंत्री की अध्यक्षता में योजना निर्माण और समन्वय समिति भी होनी चाहिए। पंचायती राज पर केंद्रित विषयों की एक विस्तृत सूची तैयार करनी चाहिए। जैसे हमारे यहाँ पर है ना संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची, आप सभी जानते हैं कि ग्यारहवीं अनुसूची किससे जुड़ी है? संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज संस्थाओं के अधिकारों से जुड़ी है ना। तो इन्होंने यही कहा था कि संविधान में एक सूची जोड़ दो और वो सूची पंचायती राज के कामों से जुड़ी होनी चाहिए कि इनके क्या-क्या काम होंगे, अधिकार होंगे। फिर तीनों स्तरों पर जनसंख्या के हिसाब से आरक्षण होना चाहिए। एससी, एसटी और महिलाओं का जो आरक्षण है, महिलाओं के लिए भी इन्होंने कहा तीनों स्तरों पर आरक्षण दो, ग्राम पंचायत में भी दो, बीच वाली पंचायत में भी दो और जिला पंचायत में। एससी को दो, एसटी को दो, महिलाओं को दो, सबको आरक्षण दो इनको। इसके बाद थुंगन समिति ने कहा हर राज्य में एक राज्य वित्त आयोग का गठन होना चाहिए, जो आपको पता है किया गया। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में एक राज्य वित्त आयोग भी आपको पता है, राज्य वित्त आयोग का गठन किया जाता है राज्यपाल के द्वारा। ये आयोग ऐसा हमारे संविधान में भी है, अनुच्छेद 280 में। अनुच्छेद 280 आपको पता है कि एक वित्त आयोग की बात करता है, वैसे ही एक राज्य वित्त आयोग के गठन की सिफारिश इन्होंने की, जो पंचायती राज संस्थाओं को वित्त के वितरण के लिए, ठीक है, राज्य सरकार से सिफारिश करेगा। और जिला परिषद का मुख्य कार्यकारी पदाधिकारी जिले का कलेक्टर होगा। तो जिला परिषद का जो सीईओ होगा, आजकल ऐसा होता नहीं, जिला पंचायत का सीईओ कलेक्टर नहीं होता, लेकिन इन्होंने कहा था कि जिला पंचायत का सीईओ कलेक्टर को होना चाहिए। बस इसके बाद आगे गाडगिल समिति 1988 में फिर एक और समिति आ गई, वी एन गाडगिल की अध्यक्षता में एक नीति और कार्यक्रम समिति का गठन कांग्रेस पार्टी ने किया। इस समिति ने जो सिफारिशें की उन्हीं के आधार पर राजीव गांधी सरकार ने एक संविधान संशोधन पारित करवाने की कोशिश की। तो गाडगिल समिति से क्या कहा गया? गाडगिल समिति से कहा गया कि आप हमें बताइए पंचायती राज संस्थाओं को प्रभावकारी कैसे बनाया जा सकता है। बड़ी नई बात होगी ना, इतनी देर से सारे के सारे समितियों से यही तो कहा जा रहा था कि इनको कैसे ठीक किया जाए, इनको भी वही बोल दिया गया कि कैसे मजबूत बनाया जाए। तो समिति ने सिफारिश की कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया जाए, त्रिस्तरीय पंचायती राज की स्थापना की जाए, पंचायती राज संस्थाओं का कार्यकाल पांच साल किया जाए, तीनों स्तरों पर सीधा निर्वाचन किया जाए, जाति जनजाति महिलाओं को आरक्षण दिया जाए, पंचायती राज संस्थाओं की जिम्मेदारी होगी कि वो पंचायत क्षेत्र के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए योजना बनाए और उन्हें क्रियान्वित करें।
तो गाडगिल समिति ने कुल मिला के थुंगन समिति की बातों को ही रिपीट किया और ये सारी चीजें आपको वर्तमान तिहत्तरवें संविधान संशोधन में मिलेंगी भी। पंचायती राज संस्थाओं को टैक्स, कर और ड्यूटीज लगाने का, वसूलने का अधिकार होना चाहिए। फिर एक राज्य वित्त आयोग की स्थापना जो पंचायतों को वित्त का आवंटन करे, एक राज्य चुनाव आयोग की स्थापना जो इनके चुनाव करवाए। तो ये सब ये सब आपको समझना मुश्किल नहीं है, समझ गए? गाडगिल समिति की सिफारिशें पूरी वैसी ही हैं जैसा आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन। एक राज्य चुनाव आयोग, एक राज्य वित्त आयोग, आरक्षण की व्यवस्था, पांच साल का कार्यकाल, ये सब पूरा के पूरा वैसा ही है, ठीक है। तो गाडगिल समिति की अनुशंसाओं को एक संविधान संशोधन विधेयक के रूप में प्रस्तुत किया। इसका लक्ष्य था पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा और सुरक्षा देना। अब सरकार ने इतनी समितियों का गठन कर दिया कि आखिरकार सरकार को समझ में आ गया कि बिना संविधान में संशोधन किए कुछ हो नहीं सकता। बस तो सरकार लग गई इस तैयारी में कि कितनी समितियां गठित करेंगे यार, अब एक संविधान संशोधन क्यों ना कर ही दिया जाए। राजीव गांधी सरकार ने इन संस्थाओं को आखिरकार फाइनली पंचायती राज संस्थाओं का सही इलाज, इनके बीमारी को खत्म करने के लिए, जड़ से मिटाने के लिए जिस चीज की जरूरत थी वो करने की कोशिश की। राजीव गांधी सरकार ने पंचायती राज संस्थानों को या संस्थाओं को संवैधानिक बनाने के लिए, ज्यादा शक्तिशाली और व्यापक बनाने के लिए जुलाई उन्नीस सौ नवासी में एक संविधान संशोधन विधेयक भारत की लोकसभा में पेश किया। जानते हैं संविधान संशोधन कौन सा? सिक्सटी फोर, चौसठवां संविधान संशोधन विधेयक। और यदि ये पास हो जाता तो आप तिहत्तर की जगह चौसठ पढ़ रहे होते आज। इत्तेफाक से इत्तेफाक से ये संशोधन पारित नहीं हुआ, आपको पता है, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन से पहले भी कोशिश हुई है, ऐसा नहीं है। राजीव गांधी सरकार ने चौसठवें संविधान संशोधन के द्वारा जुलाई उन्नीस सौ नवासी में एक संविधान संशोधन विधेयक पंचायती राज का पेश किया था। हालांकि लोकसभा ने इसको पारित भी कर दिया, लेकिन राज्यसभा के द्वारा ये पारित नहीं हो पाया। आप एक बात तो जानते ही हैं कि संविधान के जो संशोधन हैं वो राज्यसभा लोकसभा दोनों से पारित होने चाहिए अलग-अलग। अकेले लोकसभा भारत के संविधान में संशोधन नहीं कर सकती, तो लोकसभा ने पारित कर दिया। और यहाँ संयुक्त बैठक का प्रावधान भी नहीं होता, ये बात भी हम जानते हैं।
कि अगर मान लीजिए कि एक सदन मान ले और दूसरा ना माने तो क्या संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान है? संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान भी नहीं है। तो अब यह हुआ कि राज्यसभा ने इसको पारित नहीं किया और यह विधेयक समाप्त हो गया। आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि राज्यसभा को क्या दिक्कत थी, राज्यसभा ने मना क्यों कर दिया? राज्यसभा ने इसलिए मना किया, उन्हें यह लग रहा था कि इससे केंद्र की शक्तियां और बढ़ेगी, राज्यों की शक्तियां कम हो जाएंगी और केंद्र का नियंत्रण और बढ़ जाएगा। तो उनका ये विपक्ष ने जोरदार विरोध किया इस बात को लेकर कि इससे संघीय व्यवस्था में केंद्र सरकार जो कि पहले से ही मजबूत है, आपने पहले ही एक सशक्त केंद्र को अपनाया है, आपने पहले ही एक सशक्त केंद्र लिया है, तो ये संघीय व्यवस्था और मजबूत हो जाएगी। तो उनका ये मानना था कि आप ये विधेयक पास नहीं कराएं, तो ये खत्म हो गया। अब ये तो गिर गया, इसके बाद किसने प्रयास किए? तो इसके बाद मैं आपको बता दूं, वीपी सिंह सरकार का नाम सुना होगा आपने, विश्वनाथ प्रताप सिंह का नाम सुने, वीपी सिंह सरकार। 1989 में, नवंबर 1989 में वीपी सिंह जब प्रधानमंत्री बने तो उनकी जो सरकार थी, राष्ट्रीय मोर्चा सरकार, उसने भी घोषणा की कि वो पंचायती राज संस्थाओं के लिए काम करेगी। जून 1990, जून 1990 में पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत करने के लिए वीपी सिंह की अध्यक्षता में राज्यों के मुख्यमंत्रियों का एक दिन का सम्मेलन हुआ। मतलब इन्होंने एक सम्मेलन किया सारे मुख्यमंत्रियों के साथ और एक नए संविधान संशोधन विधेयक को पेश करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। मतलब दूसरी बार, पहली बार तो मैंने आपको बताया, पहली बार तो राजीव गांधी साहब ने कोशिश की, वीपी सिंह सरकार ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिलाने के लिए एक और संविधान संशोधन पेश करने की योजना बनाई। सितंबर 1990 में लोकसभा में विधेयक लाया भी गया, संविधान संशोधन विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत हो गया, लेकिन विधि को, नियति को कुछ और मंजूर था। हुआ ये कि इस बार सरकार ही गिर गई। पहली बार कोशिश की तो राज्यसभा ने पास नहीं किया, लोकसभा ने पारित कर दिया। दूसरी बार पेश किया तो सरकार गिर गई, तो फिर पास नहीं हो पाया। मतलब वीपी सिंह सरकार भी इसको पास नहीं कर पाई। लेकिन इस, इसका श्रेय किसको गया जानते हैं? इसका क्रेडिट गया नरसिम्हा राव सरकार को। हमारे यहाँ पीवी नरसिम्हा राव एक ऐसे प्रधानमंत्री रहे कि जो ऐतिहासिक हो गए। इनके काल में बड़ी बड़ी घटना, जैसे आप देखो 1991 में भारत में एक आर्थिक संकट आया, तो 1991 में हमने आर्थिक सुधारों को अपनाया, ये भी आपको पता होगा। 24 जुलाई 1991 की बात है। कब की बात है? जुलाई 24 1991 में भारत ने नई आर्थिक नीति की घोषणा की थी।
और हमने उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण को अपनाया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, और इसको राव मनमोहन मॉडल कहा जाता है। क्योंकि नरसिम्हा राव भारत के प्राइम मिनिस्टर थे उस समय और डॉक्टर मनमोहन सिंह जो आपके पूर्व प्रधानमंत्री हैं हमारे, वो उस समय भारत में वित्त मंत्री हुआ करते थे, तो इसे राव मनमोहन मॉडल के नाम से भी जाना गया। तो इनके से इनके जो है ना सिर पर भारत में आर्थिक सुधारों का सेहरा भी बंधा। पंचायती राज का जो कानून अभी तक पारित नहीं हो पा रहा था उसको पारित करने वाले भी यही बने, ये लकी साबित हुए। पंचायती राज कानून को भी पारित करवा लिया, संविधान संशोधन करवा लिया। आपने देखा होगा पूर्व की ओर नी, देखो नीति, हमारे यहाँ एक नीति है जिसे लुक ईस्ट पॉलिसी कहते हैं, आपने नाम सुना होगा, लुक ईस्ट पॉलिसी। जब सोवियत संघ का पतन हुआ ना 1991 में, 1991 में भारत का सबसे बड़ा दोस्त उसका पतन हो गया सोवियत संघ का। तो पूर्व की ओर देखो नीति कौन लेके आया? यही प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव साहब। तो पूर्व की ओर देखो या लुक ईस्ट पॉलिसी का सेहरा भी इनके सर ही बांधा जाता है। तो नरसिम्हा राव सरकार ने वो कर दिखाया जो अभी तक कोई कर नहीं पा रहा था। इनके प्रधानमंत्रित्व काल में कांग्रेस की सरकार ने एक बार फिर से कोशिश की और पंचायती राज के संवैधानिकरण पर विचार किया और इस प्रारंभ के विवादास्पद प्रावधानों को हटाकर एक नया प्रस्ताव रखा। सितंबर 1991 में लोकसभा में एक संविधान संशोधन विधेयक प्रस्तुत किया। टाइमलाइन देखो बस, यही विधेयक आगे जाके यही छोटा सा बच्चा, यही छोटा सा बच्चा जिसे सितंबर 1991 में इंट्रोड्यूस करवाया गया लोकसभा में, इतना बड़ा व्यक्ति बन गया आगे जाके। तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक यही बन गया आगे जाके। तो उन्नीस सौ बानवे के रूप में ये पारित हुआ, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को ये लागू हुआ। और मैंने आपसे कहा कि यही कारण है कि हर साल भारत में 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है। कभी आपसे कोई पूछे कि पंचायती राज दिवस कब आता है हमारे हर साल? 24 अप्रैल, क्योंकि इसी दिन तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू हुआ। तो क्या हो गया इसके बाद, क्या दुनिया बदल गई भाई? जो इतने दिनों से करने की कोशिश कर रहे थे वो कर लिया, क्या पाया, क्या खोया, क्या पाया। ठीक है, हमने क्या खोया, हमने क्या पाया। इस संविधान संशोधन के बाद देखो क्या हुआ। इस अधिनियम का महत्व, इस अधिनियम ने भारत के संविधान में एक नया खंड जोड़ा, एक नया भाग जोड़ा, और वो है भाग 9। बार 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 एक के बाद एक के बाद एक बैक टू बैक समितियां आई और हर समिति अपनी अपनी तरफ से सिफारिश करती रही। सबने लगभग लगभग ये कहा कि संविधान में इनको दर्जा दो, संविधान में इनको शामिल कर लो, कर लिया। एक नया भाग जोड़ दिया गया, उसका नाम रखा गया पंचायतें। जैसे आपने देखा हो ना, संविधान के हर भाग का एक नाम होता है।
होता है ना? संविधान के हर भाग का एक नाम होता है। जैसे भाग एक का नाम है संघ और उसका राज्य क्षेत्र, भाग दो का नाम है नागरिकता, तीन मौलिक अधिकार, चार नीति निर्देशक तत्व। वैसे ही संविधान के भाग नौ का नाम रखा गया पंचायतें, और इसमें नए अनुच्छेद दो से दो ण तक, इंग्लिश में अगर मैं कहूं तो 243 से 243 ओ तक, 243 से 243 ओ तक के नए अनुच्छेद जोड़े गए, नए प्रावधान जोड़े गए। और इसके बाद 243 पी से शुरू हो जाता है आपका नगर पालिका वाला भाग नौ क। इस अधिनियम ने संविधान में एक नई अनुसूची को जोड़ा, ग्यारहवीं अनुसूची। अब ये बात तो सबको पता है, आठ अनुसूची तो संविधान बनाने वालों ने बना के दी थी, आठ तक की संख्या तो वो पूरी कर चुके थे गिनती। नवी अनुसूची हमने उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी, भूमि सुधार वाली आपको पता होगी, पहले संविधान संशोधन से। दसवीं अनुसूची हमने उन्नीस सौ पचासी में जोड़ी, 1985 में बावनवा संविधान संशोधन, दल बदल कानून। ये ग्यारहवीं अनुसूची थी। ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई उन्नीस सौ बानवे में, तिहत्तरवें संविधान संशोधन। और ग्यारहवीं अनुसूची में उनतीस मामले रखे गए, उनतीस विषय। भाई पंचायतें करेंगी क्या, पंचायतों के लिए काम तो होना चाहिए। उनतीस मामले हैं, जैसे हमारे यहाँ पर आपने देखा होगा संविधान में एक अनुसूची, सातवीं अनुसूची सबको पता है। सातवीं अनुसूची में एक संघ सूची है जिस पर कानून बनाता है केंद्र सरकार, ऐसे विषय जिस पर केंद्र कानून बनाएगा, संसद बनाएगी। दूसरी राज्य सूची है, राज्य सूची पर कानून बनाती है राज्य सरकार, 59 सब्जेक्ट है, समवर्ती पे दोनों बनाते। तो पंचायतें किस पे बनाएंगी? पंचायतों के लिए अलग से एक सूची जोड़ी गई ग्यारहवीं अनुसूची में जिसमें उनतीस विषय है। आप जैसे बोलते हो ना, ये बहुत आसान है। केंद्र के पास में, केंद्र सरकार के पास में कितने विषय हैं? केंद्र के पास में 98 हैं, राज्य के पास 59 है, समवर्ती में जो है आपको पता है 52 है। वैसे ही पंचायतों के पास 29, उनतीस विषय हैं। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जी अगर आप देखेंगे 243 जी, वहां आपको मिलेगा उनतीस कार्यकारी विषय वस्तु है इनके पास। इस अधिनियम ने संविधान के चालीसवें अनुच्छेद को व्यावहारिक रूप दिया। अभी तक जो अनुच्छेद संविधान में सिर्फ नाम का था, बस कोई वैल्यू नहीं थी ज्यादा, उसमें जान डाल दी। एक पुतला था जो खाली दिखने का पुतला, उस पुतले में जान डाल के उसको मनुष्य बना दिया।
चालीसवां अनुच्छेद उसको व्यवहारिक रूप दिया गया और इसमें कहा गया है कि ग्राम पंचायतों को गठित करने के लिए राज्य कदम उठाएगा और उन्हें वो आवश्यक शक्तियां और अधिकार देगा जिससे कि वो स्वशासन की इकाई के लिए बेहतर तरीके से उस रूप में काम करने में सक्षम हो। और ये अनुच्छेद भाग चार में नीति निदेशक तत्व का एक हिस्सा जो मैंने आपको पहले ही बता दिया। इस अधिनियम की खास बात यह है कि इसने पंचायती राज संस्थाओं को एक संवैधानिक दर्जा दिया और इसे संविधान के अंतर्गत वाद योग्य हिस्से के अधीन लाया गया। दूसरे शब्दों में इस अधिनियम के उपबंध के अनुसार नई पंचायती राज पद्धति को अपनाने के लिए राज्य सरकारें संवैधानिक रूप से बाध्य हैं। मतलब इस अधिनियम ने एक खास बात यह कर दी कि पंचायती राज संस्थाओं को अपनाना अब ये कोई मन का काम नहीं रहा कि इच्छा की बात है। ठीक है, एक होता है ना कि आपकी इच्छा है तो करिए, नहीं तो मत करिए। जैसे भारत में आप सभी जानते हैं कि टैक्स, जो व्यक्ति इनकम टैक्स के दायरे में आता है तो इनकम टैक्स उसको देना पड़ता है कि उसकी इच्छा पर है। अगर आप इसको इच्छा पर कर देंगे तो किसी व्यक्ति का मन करेगा तो इनकम टैक्स भरेगा, किसी का नहीं करेगा तो वो नहीं भरेगा, तो सरकार के पास टैक्स आएगा कहां से? तो वैसे ही पंचायती राज संस्थाओं की स्थापना करना अब मजबूरी है, बाध्यकारी हर हर राज्य को करना पड़ेगा। तो ये राज्य सरकारों को संवैधानिक रूप से बाध्य करता है और संवैधानिक रूप से बाध्य करने का मतलब ये है कि यदि राज्य सरकारें ऐसा नहीं करती है, ऐसा करने में आनाकानी करती हैं, तो उनके खिलाफ केस चलाया जा सकता है और उनको हटाया भी जा सकता है, उस राज्य की सरकारों को भंग भी किया जा सकता है। तो अब पंचायतों का गठन और नियमित रूप से इनके जो चुनाव है वो राज्य सरकार की इच्छा पर निर्भर नहीं है। अभी तक तो ये सब राज्य सरकार की इच्छा पर था, करना है तो करे, नहीं करना है तो मत करे। इस अधिनियम के उपबंधों को हम देखेंगे दो हिस्सों में बांटा गया। एक बात आप ध्यान से समझ लेना कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के जो भी प्रावधान है वो दो भागों में बटे हैं। मतलब बहुत सारे प्रावधान ऐसे हैं जो अनिवार्य हैं, कंपलसरी, हर राज्य की सरकार को मानने ही पड़ेंगे। और दूसरी तरह के प्रावधान है कि कोई राज्य चाहे तो माने, नहीं तो नहीं माने। जैसे जैसे ओबीसी का आरक्षण, जैसे एससी और एसटी का आरक्षण। देखो, हर राज्य की सरकार को अनुसूचित जाति और जनजाति को आरक्षण देना अनिवार्य है पंचायती चुनाव में, पंचायतों में। लेकिन ओबीसी को आरक्षण देना है कि नहीं, अन्य पिछड़ा वर्ग को देना है कि नहीं, ये राज्य सरकारें खुद तय कर सकती हैं। ऐसा कंपलसरी नहीं है, देना हो तो दो, नहीं तो मत दो। तो कुछ प्रावधान अनिवार्य हैं और थोड़े से प्रावधान जो है वो क्या है, वो स्वैच्छिक है और वो राज्य सरकारें खुद से तय कर सकती हैं।
अधिनियम के अनिवार्य हिस्से को पंचायती राज व्यवस्था के गठन के लिए राज्य के कानून में शामिल किया जाना जरूरी है। मतलब राज्य जब कानून बनाएगा पंचायती राज से जुड़ा हुआ तो अनिवार्य प्रावधानों को शामिल करना जरूरी है, मजबूरी है, और ऐच्छिक प्रावधानों को मजबूरी नहीं है शामिल करना। दूसरे भाग के स्वैच्छिक उपबंधों को राज्यों के स्वविवेक के अनुसार सम्मिलित किया जा सकता है, इच्छा पर निर्भर करता है। यह अधिनियम देश में जमीनी स्तर पर लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास में एक महत्वपूर्ण कदम है और यह प्रतिनिधित्व लोकतंत्र को भागीदारी लोकतंत्र में बदलता है। अभी तक क्या हो रहा था ना कि अभी तक कुछ लोग भारत में, जैसे आप देखें तो कितने सांसद हैं टोटल, अगर हम सांसदों को जोड़ें तो हमारे यहाँ 543 लोकसभा में सांसद हैं और 245 राज्यसभा में, मतलब टोटल 788 सांसद पूरे देश में। और विधानसभाओं के विधायकों को भी अगर आप जोड़ लें तो कोई बहुत ज्यादा संख्या नहीं है। 135-40 करोड़ की जनसंख्या का प्रतिनिधित्व बहुत कम सांसद विधायक करते हैं, तो बहुत कम लोगों की भागीदारी हुई ना। समझो आप कि अगर मैं मोटे-मोटे तौर पर भी एक आंकड़ा पकड़ूं कि 5000 विधायक है पूरे भारत में, तो 5000 और ये सब मिला के चलो राउंड फिगर में 6000, तो 6000 लोग पूरे भारत को प्रतिनिधित्व दे रहे हैं ना, मतलब बहुत कम लोगों की भागीदारी। तो पंचायतों से क्या फायदा हुआ? पंचायतों से फायदा हुआ कि कई सारे लोगों को शासन में भागीदारी मिली। अब हर गांव के लोग, हर गांव में पंचायत, तो हर गांव के लोग अपने गांव के विकास में भागीदार हैं कि नहीं? अब गांव के ही लोग अपने गांव में से कुछ लोगों को चुनते हैं जो सड़क बनाते हैं, विकास के काम करते हैं, तो यहाँ पर भागीदारी लोकतंत्र आया कि नहीं आया समझ में? अभी तक यहाँ पर प्रतिनिधि लोकतंत्र था, अब यहाँ भागीदारी लोकतंत्र आ गया। तो ये आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पंचायती राज संस्थाएं या 73वां संविधान संशोधन किस प्रकार से प्रतिनिधि लोकतंत्र को भागीदारी लोकतंत्र में बदल देता है। आ गया समझ में? इसको बोलते हैं पार्टिसिपेटरी डेमोक्रेसी। जहां पहले सिर्फ कुछ लोग प्रतिनिधि के तौर पर हमारे लिए काम कर रहे थे, अब हमारे ही बीच से, कितना अच्छा लगता है कि आप हर गांव का व्यक्ति विधायक नहीं बन सकता, हर गांव का व्यक्ति सांसद नहीं हो सकता, क्योंकि बहुत कम संख्या है। अब यहाँ क्या हो रहा है ना, अब यहाँ पर जैसे भारत में आप देखो 7 लाख से ज्यादा गांव है, तो हर गांव से एक सांसद भी आ गया ना, एक विधायक भी आ गया, तो 7 लाख विधायक हो जाएंगे। तो इतनी संख्या तो नहीं कर सकते ना, इसीलिए यहाँ पर अब बहुत सारे लोगों को अपने ही बीच से अच्छा लगता है, हमारे ही बीच से कोई व्यक्ति सरपंच बनता है और हमारे विकास में हमारा योगदान देता है, हमारे लिए काम करता है।
आए समझ में? तो ये बहुत बड़ी बात है कि प्रतिनिधि लोकतंत्र भागीदारी लोकतंत्र में बदल गया और लोकतंत्र को जमीनी स्तर पर लेकर हम आए। बस अब कल जब आप इस सेशन में आएंगे, कल ठीक 12 बजे, तो मैं आपको 73वें संविधान संशोधन की सारी बिल्कुल टाइम पे आ जाना 12 बजे, 73वें संविधान संशोधन की एक एक विशेषताओं पर डिस्कस करेंगे, एक एक विशेषताओं पर बात करेंगे कि भारत में 73वें संविधान संशोधन में आखिर क्या-क्या खास बात है। आप समझ रहे मेरी बात? 73वें संविधान संशोधन को डिटेल में पढ़ना है, एक एक प्रावधान पढ़ना है। तो कल ठीक 12 बजे आप सेशन को अटेंड करिए। ठीक 12 बजे सेशन होगा हमारा 73वें संविधान संशोधन वाला, जिसमें हम लोग पूरा पंचायती राज कानून को अच्छे से समझेंगे, एक एक विशेषताओं का पोस्टमार्टम करेंगे, आरक्षण का करेंगे, चुनाव का करेंगे, संरचना का, गठन का, ग्राम सभा का, इनकी वित्तीय शक्तियों का, सबका होगा। एक एक प्रावधान समझाऊंगा मैं आपको। तो आप लोग 12 बजे आइएगा, सेशन को मिस मत करना, क्योंकि आज तो मैंने सिर्फ आपको इतिहास बताया है इसका, अभी वर्तमान तो बताना बाकी है। अभी मैंने आपको क्या बताया है, अभी मैंने आपको सिर्फ इतिहास बताया पंचायती राज का, पंचायती राज का वर्तमान बाकी है। तो लाइक करते जाइए, सेशन अगर अच्छा लग रहा है ना तो जाते जाते सेशन को प्लीज लाइक करना ना भूले। ये सेशन आप लोगों के लिए ही मैं लेके आता हूं ताकि आपको आपकी स्टडी में पूरी हेल्प मिले, आपको सहयोग मिले। तो आप प्लीज इसको अप्रिशिएट करिए, इसको शेयर करिए। बस मैं इतना चाहता हूं कि हर बच्चा भी एक दो लोगों के साथ इसको शेयर करता रहे, तो ये आपके भी फायदे में और मेरे लिए भी अच्छा रहेगा। ओके, ये रेफरल कोड है सी के लाइव। अगर आप एक बढ़िया ऑफर का फायदा उठाना चाहें, ऑफर बहुत अच्छा है, अभी एक साल या उससे ज्यादा का Subscription ले लो तो छह महीने का फ्री मिल रहा है और कल आखिरी दिन है, दो दिन है आपके पास। अगर एक साथ पे नहीं कर सकते तो लोन ले लो, लोन के थ्रू किश्तों में पैसा जमा करो, बस रेफरल कोड अप्लाई कर दो सी के लाइव, ठीक है, C K L I V, C K live referral code apply करो, और जैसे ही आप इस रेफरल कोड को अप्लाई करेंगे वैसे ही आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा जो भी अमाउंट है, और छह महीने का फ्री Subscription भी मिलेगा। बहुत बढ़िया मौका है, मत गवाइए, काम आएगा आपके। ठीक है, तो बाय बाय सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सभी का। Thank you very much guys, thanks for watching. बने रहिए, देखते रहिए। जय हिंद, लेट्स क्रैक इट.